पीडब्ल्यू के अमेजिंग प्लेटफॉर्म पर आप सभी बच्चों का स्वागत है। मेरा नाम है रिंकू कौशिक और उम्मीद करता हूं कि आप सभी अच्छे होंगे और अपने अपने एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे होंगे, बहुत अच्छे से लगे होंगे अपने एग्जाम की तैयारी में। तो आज के इस सेशन में हम चर्चा करते हैं कि आज के इस सेशन में आपको क्या मिलेगा, आज के इस सेशन में हम क्या पढ़ने वाले हैं। तो आपके सामने ये रहा आज के इस सेशन जो है हमारा वो है Electromagnetic Induction. आज के सेशन में हम Electromagnetic Induction के बारे में जानेंगे, समझेंगे क्या होता है। तो सबसे पहले इस सेशन में कौन कौन से टॉपिक भी कवर करेंगे, यानी Electromagnetic Induction में हम कौन कौन से टॉपिक कवर करने वाले हैं वो आपके सामने ये रहे। तो सबसे पहले हम magnetic flux के बारे में जानेंगे कि magnetic flux क्या होता है, फिर Faraday's Law के बारे में जानेंगे, फिर हम Self Induction, Mutual Induction और पीवाईक्यूज, यानी ये टॉपिक आज के इस सेशन में हम कवर करने वाले हैं। इन टॉपिक पे हम चर्चा करेंगे और प्रीवियस ईयर प्रॉब्लम भी करेंगे। तो सबसे पहले आज के इस सेशन को शुरुआत करता हूं कहां से, magnetic flux से। तो आपके सामने ये रहा magnetic flux क्या होता है। The magnetic flux through any surface placed in a magnetic field is the total number of magnetic line of force crossing this surface normally. ये क्या कह रहा है, अगर मैं किसी सरफेस को मैग्नेटिक फील्ड लाइन में रख देता हूं तो उस सरफेस में से नॉर्मली कितनी number of magnetic field line cross करके गई हैं, वो हमें magnetic flux कैलकुलेट करके देता है। तो magnetic flux क्या कैलकुलेट करता है, magnetic flux क्या बताता है, वो बताता है कि कितनी number of magnetic field line surface में से नॉर्मली पास करके गई है, वो हमें magnetic flux देता है। यानी magnetic flux हमें बताता है कि नंबर ऑफ लाइंस, ठीक है, मैग्नेटिक लाइंस नॉर्मली सरफेस में से पास करके गया है, वो हमें magnetic flux बताता है। अच्छा जी, अब ध्यान से देखिएगा कि मेरे पास ये रहा, ये मेरे पास क्या है मेरे प्यारे बच्चों, ये मेरे पास क्या है, ये है मेरे पास मैग्नेटिक फील्ड लाइन। इस मैग्नेटिक फील्ड लाइन के अंदर मैंने क्या रख दिया, मैंने एक सरफेस रख दिया, ये रहा। अब जो ये सरफेस रखा है, इस सरफेस का एरिया वेक्टर क्या है हमारे पास, इस सरफेस का एरिया वेक्टर ये रहा, एरिया वेक्टर एन कैप। कितना एंगल बना रहा है एरिया वेक्टर, ये थीटा एंगल बना रहा है। तो यानी magnetic flux इस सरफेस के लिए कैलकुलेट करना हो तो क्या बनेगा, magnetic flux का अगर फॉर्मूला लिखूं तो B डॉट ए, ये हम इस प्रकार से भी लिख सकते हैं, या फिर इस magnetic flux को हम कैलकुलेट करेंगे तो B डॉट डी एस, और इसको हम ऐसे भी लिख सकते हैं B D S cos theta. अब क्वेश्चन ये आता है सर बी डॉट ए, यहां पर आप इंटीग्रेशन लगा रहे हो, यहां पर मैग्नेटिक फील्ड और एरिया से सीधा मल्टीप्लाई कर रहे हो और उनके बीच में जो एंगल है वो आ जाएगा। ये अलग अलग कैसे लिख रहे हो, ये अलग अलग कैसे लिख रहे हो? इसको हम ऐसे लिख सकते हैं, बात तो वही है बी ए कोस थीटा, बात तो वही है, लेकिन आपने यहां पर इंटीग्रेशन क्यों लगाया? देखो अगर मैग्नेटिक फील्ड लाइन कांस्टेंट दे रखी है तो आप सीधा क्या करो, मैग्नेटिक फील्ड लाइन जो है वो और जो एरिया है एरिया से मल्टीप्लाई कर दो, उन दोनों के बीच में एंगल है उनका क्या ले लो कोस थीटा, तो सीधा फ्लक्स आ जाएगा। लेकिन अगर मैग्नेटिक फील्ड लाइन क्या कर रही हो, पोजीशन से चेंज कर रही हो, यानी एरिया अलग अलग, जो हमने ये मान लो ये रिंग ली, इस रिंग में अलग अलग रीजन में अलग अलग मैग्नेटिक फील्ड लाइंस हो, तो हम क्या करेंगे, फिर हमें ये फॉर्मूला लगाना पड़ेगा इंटीग्रेशन का। इंटीग्रेशन से ही फिर हम कैलकुलेट कर पाएंगे, यानी यानी ये हमारे पास मेन फॉर्मूला है, ठीक है। ये रहा magnetic flux का। तो हम यहां पर बना देते हैं आपके सामने स्टार, स्टार बना दिया हमने, ठीक है। यानी मैग्नेटिक फील्ड लाइन जब भी हमारे पास चेंजिंग हो, यानी वो चेंज कर रही हो, तो हम डायरेक्ट तो लगा नहीं सकते, क्योंकि अलग अलग रीजन में अलग अलग मैग्नेटिक फील्ड लाइन है, तो ऐसा थोड़ी कर सकते हैं मैग्नेटिक फील्ड लाइन इनटू में एरिया से मल्टीप्लाई करते, क्योंकि मैग्नेटिक फील्ड लाइन तो चेंज कर रही है ना। तब वहां पर हमें इंटीग्रेशन करना पड़ता है उस पर्टिकुलर रीजन के लिए, उस पर्टिकुलर सरफेस के लिए, तो हम ये फॉर्मूला लगाते हैं। अब यहां पर आता है कि थीटा क्या है। थीटा सिंपल आपको दिख रहा है, theta is angle, theta is angle between magnetic field line and area vector, between magnetic field line and area vector. Magnetic field line और एरिया वेक्टर के बीच का ये क्या है, एंगल है। मैग्नेटिक फील्ड लाइन और एरिया वेक्टर के बीच का क्या है मेरे प्यारे बच्चों, ये एंगल है। तो हम magnetic flux की बात कर रहे हैं, तो magnetic flux आपके सामने हमने ये लिखा B dot D S is equal to, या फिर हम इसको लिख देते हैं B D S cos theta. और थीटा क्या है अभी अभी बताया है, theta is angle between magnetic field line and area vector, उन दोनों के बीच का एंगल है। अच्छा, अब जो ये magnetic flux है ये कैसी क्वांटिटी है, ये हमारे पास स्केलर क्वांटिटी है। कैसी क्वांटिटी है मेरे प्यारे बच्चों, स्केलर क्वांटिटी है। जितनी भी फिजिकल क्वांटिटी है उन सबको मेजर करने के लिए हमने यूनिट बना रखी है। जैसे किसी ऑब्जेक्ट का मास मेजर करना हो तो किलोग्राम, ग्राम, किसी ऑब्जेक्ट की वेलोसिटी मेजर करनी हो तो मीटर पर सेकंड, सेंटीमीटर पर सेकंड, ठीक है। किसी ऑब्जेक्ट की हाइट मेजर करनी हो तो हम किसमें मेजर करते हैं, मीटर, सेंटीमीटर, भाई बहुत ही ज्यादा लंबा हो गया तो किलोमीटर, है ना, समझ रहे हो कि नहीं सब। तो हर फिजिकल क्वांटिटी की हमने यूनिट बनाई है। तो हमारे पास जो ये magnetic flux है इसकी भी कुछ ना कुछ तो यूनिट होगी। अगर इस magnetic flux की यूनिट की बात करें, यानी magnetic flux को किस यूनिट में हम मेजर करते हैं, तो दो प्रकार की यूनिट आपके सामने होती है। एक तो होती है एसआई यूनिट, क्या होती है एक एसआई यूनिट, दूसरी आपके पास होती है सीजीएस यूनिट। अच्छा, एसआई यूनिट में किस में मेजर किया जाता है? एसआई यूनिट हमारे पास होती है वेबर, वेबर के अंदर हम इसको मेजर करते हैं। और दूसरी हमारे पास सीजीएस यूनिट है, सीजीएस यूनिट इसकी हमारे पास कौन सी होती है? मैक्सवेल, यानी मैक्सवेल्स में हम इसको मेजर करते हैं और एमएक्स से इसको हम डिनोट कर लेते हैं यहाँ पर, ठीक है। अच्छा, इन दोनों में वेबर और मैक्सवेल यानी एसआई और सीजीएस यूनिट में भी रिलेशन होता है। जैसे हमारे पास न्यूटन और डाइन, जो फोर्स की है, फोर्स की एसआई यूनिट है न्यूटन और जो सीजीएस यूनिट है वो डाइन है, ठीक है, उनमें भी आपस में रिलेशन होता है। इसी प्रकार यहां पर भी, तो वन वेबर कितने मैक्सवेल्स के बराबर होता है? Ten raise power eight maxwells के बराबर होता है, ten raise power eight maxwells के बराबर होता है। इसको याद रखिएगा, कई बार यूनिट, यूनिट कन्वर्जन भी यूज हो जाता है क्वेश्चन में, ठीक है। आपको दे दिया गया वेबर में, रिजल्ट पूछ लिया, रिजल्ट पूछ लिया एसआई यूनिट में, और वहां पर magnetic flux दे दिया किसमें? मैक्सवेल में, ठीक है। तो यूनिट कन्वर्जन आना चाहिए, यानी वन वेबर कितने के बराबर होता है? टेन रेज पावर एट मैक्सवेल्स के बराबर होता है। जरा कैलकुलेट करके सीखते, कैलकुलेट करना सीखते हैं हम। तो पहला एग्जाम्पल आपके सामने रहा, मेरे पास ये क्या है? मैग्नेटिक फील्ड लाइंस है, that is the that is the magnetic field line. ये क्या है? मैग्नेटिक फील्ड लाइन है। कितनी है magnetic field line? B naught. इसके अंदर मैंने क्या रख दिया? इसके अंदर मैंने रख दिया एक स्क्वायर। क्या रख दिया? एक स्क्वायर, जिसकी साइड ए है, ये साइड भी इसकी क्या है? ए। अब ये स्क्वायर है, ये तो सरफेस है। अब एक सरफेस को मैंने एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड लाइन में रखा, और मैग्नेटिक फील्ड लाइन भी कैसी है? वो बी नोट है, यानी एक समान फैली हुई है इस रीजन में, यानी बी नोट कैसी है? कांस्टेंट है। तो इस स्क्वायर के अबाउट आपको magnetic flux बताना है कि magnetic flux क्या होगा इस स्क्वायर के लिए। ऑप्शन देता हूं पहले, pi A square, option B आपके पास है pi A square by two, option C आपके पास है जीरो, और ऑप्शन डी आपके पास है none of the above, none of the above, none of the above, none of the above. अच्छा, जीरो की जगह हम ये लिख लेते, चलो three by two pi A square. चलो बताओ ए बी सी डी में से कौन सा ऑप्शन करेक्ट होगा? ए होगा, बी होगा या फिर सी होगा? अच्छा अभी इसका सॉल्यूशन देख लेते हैं। सॉल्यूशन सिंपल सा है। magnetic flux का फॉर्मूला क्या है हमारे पास? magnetic flux का फॉर्मूला क्या है? magnetic flux की बात की जाए तो बी डॉट डी एस है, बी डॉट डी एस है। अच्छा, मैग्नेटिक फील्ड लाइन किधर है? अंदर। एरिया, एरिया छोटा सा एरिया लिया, इस छोटे से एरिया के लिए मैं क्या लिख रहा हूं? magnetic flux लिख रहा हूं। छोटे से एरिया हमारे पास क्या है? डीएस। इस छोटे से एरिया का वेक्टर की डायरेक्शन क्या है? इनवर्ट। दोनों के बीच में एंगल क्या है? जीरो। यानी इस इस स्क्वायर का एरिया भी अंदर, मैग्नेटिक फील्ड लाइन भी अंदर जा रही है, तो दोनों के बीच में एंगल क्या बन गया, जीरो बन गया। तो मैं यहाँ पे लिख सकता हूं B D S cos zero, तो हमारे पास ये आ गया बी डी एस। अब मैग्नेटिक फील्ड लाइन तो क्या है, कांस्टेंट है, वो तो इंटीग्रेशन से बाहर आ जाएंगी। अब इस छोटे से एरिया का पूरा एरिया लिखना है, तो एरिया क्या पूरा बन जाएगा, इंटीग्रेशन करूंगा तो ए स्क्वायर, तो हमारे पास क्या बन गया, बी ए स्क्वायर। तो magnetic flux कितना आया, बी ए स्क्वायर। अच्छा जी, बी ए स्क्वायर पाई लिख दिया क्या सब जगह, बी आएगा भाई, है ना, ध्यान नहीं रहा, बी कर लेना, बी ए स्क्वायर। चलो भाई पाई था, चलो भाई पाई ले लेते हैं, पाई था अगर भाई यहाँ पे तो pi A square, pi A square, लेकिन आया क्या बी ए स्क्वायर, तो कौन सा ऑप्शन हो जाएगा, ऑप्शन डी इसका करेक्ट आंसर। कैसे ही कर लो यार, बात एक ही है। ऑप्शन डी इसका क्या बन गया, करेक्ट आंसर बन गया। ठीक है, ठीक है कि नहीं। चलो भाई आगे चलते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने ये रहा। ठीक है, चलो अब पाई का ही ले लेते हैं। ये रहा, ये रहा magnetic, external magnetic field line है, इसके अंदर एक रिंग रख दी जिसका रेडियस क्या है, आर। क्या रख दी, एक रिंग रख दी एक तरीके से, यानी हमने हमने क्या रख दिया, एक रिंग शेप, यानी इस प्रकार से एक एक डिस्क रख दी, ऐसे समझो एक डिस्क ऐसे इस शेप की हमने इसकी रख दी। ठीक है, अच्छा मैग्नेटिक फील्ड लाइन कितनी है एक्सटर्नल, वो है बी नोट। तो ये कह रहा है इस डिस्क के अबाउट आपको magnetic flux बताना है। ऑप्शन आपके पास ये रहा, ऑप्शन आपके पास ये रहा, B naught, B naught pi R square, option B, B naught pi, B naught pi R square by two, option C, B naught pi R square three by two, option D, option D हमारे पास क्या आ गया यहां से, बी नॉट आर स्क्वायर. बताओ कौन सा ऑप्शन करेक्ट होगा, ए बी सी डी में से कौन सा ऑप्शन इसका करेक्ट होगा। जरा सॉल्यूशन देखें, जरा जरा सॉल्यूशन देखें भाई, सॉल्यूशन देख लेते हैं सर, क्या दिक्कत हो गई सॉल्यूशन देखने में, देख लेते हैं सॉल्यूशन। अच्छा जी, फ्लक्स निकालने का फॉर्मूला क्या है, वो है हमारे पास B dot D S, B dot D S. तो मैंने एक छोटा सा एरिया माना, एरिया क्या है ये डी एस, इसकी डायरेक्शन क्या है, inward area vector, magnetic field भी अंदर, एरिया भी अंदर, दोनों की डायरेक्शन क्या है, इनवर्ड, तो दोनों किसमें है, सेम डायरेक्शन में है, सेम डायरेक्शन में है तो क्या लिख सकता हूं, B D S cos zero. तो यानी magnetic flux क्या बन जाएगा, बी बाहर आ गया, डी एस, एरिया, ये छोटा सा एरिया कंप्लीट एरिया क्या बनेगा इसका, पाई आर स्क्वायर, तो ये क्या आ गया, यानी B naught, B naught pi R square. तो कौन सा ऑप्शन करेक्ट हो गया, ऑप्शन ए इसका करेक्ट हो गया। चलो भाई इसी क्वेश्चन को थोड़ा और सेम क्वेश्चन है, सेम क्वेश्चन है, लेकिन इस बार जो हम डिस्क रख रहे हैं वो थोड़ा अलग तरीके से, या फिर हम जो रिंग रख रहे हैं उसको थोड़ा अलग तरीके से समझो जरा। ये लो भाई, ये लो, ये लो, ये लो, ठीक है, ये लो, ये लो, ये यहां पर क्या प्रेजेंट है, यहां पर हमारे पास प्रेजेंट है इस रीजन में मैग्नेटिक फील्ड, और वो कितना है बी नोट। और मैंने क्या किया, मैंने ये रख दिया हाफ रिंग, ऐसे रख दिया, ऐसे मैंने क्या रख दिया, ऐसे रख दिया एक तरीके से डिस्क, हाफ डिस्क मैंने इसको कर दिया पार्शली, यानी आधी डिस्क इस मैग्नेटिक फील्ड में है, आधी डिस्क इसके बाहर है। आधी आधी जो हाफ डिस्क है वो मैग्नेटिक फील्ड में है और हाफ डिस्क जो है वो बाहर है, ठीक है। ये वाला रीजन कैसा है, ये लिख देता हूं, ये है हाफ डिस्क, हाफ डिस्क का रीजन है ये। कैसा रीजन है, हाफ डिस्क। आपको magnetic flux बताना है इस डिस्क के अबाउट क्या होगा magnetic flux. ऑप्शन ए दे देता हूं B naught pi R square, option B, option B B naught pi R square by two, option C B naught pi R square three by two, option D B naught R square. Same option दे दिया है ना, ठीक है। बताओ जरा, बताओ जरा क्या होगा। हाफ डिस्क है, हाफ डिस्क है ना भाई, बताओ हाफ डिस्क रखी हुई है, आधी किसके अंदर है, मैग्नेटिक फील्ड में है, आधी बाहर है। तो आपको इस हाफ डिस्क के लिए magnetic flux बताना है। तो इस इस हाफ डिस्क के लिए magnetic flux होगा तो क्या होगा, जरा सॉल्यूशन देखें भाई, सॉल्यूशन क्या होगा। फॉर्मूला क्या है हमारे पास, वो फॉर्मूला है B dot D S, B dot D S, और कांस्टेंट है, अरे भाई कांस्टेंट है और दोनों क्या है सेम डायरेक्शन में है ना, तो मैं क्या लिख दूंगा B D S cos zero, यानी बी बाहर आ गया, ये डी एस। अब एरिया क्या होगा, B pi R square by two. बच्चे इसका एरिया पता है क्या लेंगे, पाई आर स्क्वायर, पूरे डिस्क का एरिया। अरे आधी है ना, अरे कितनी इस डिस्क का कितना हिस्सा इसके अंदर प्रेजेंट है भाई, आधा है ना, पूरा थोड़ी है। तो जितना हिस्सा प्रेजेंट है वही तो रीजन लेंगे हम। अरे यार ये रीजन प्रेजेंट है ना, और इसका एरिया क्या है, pi R square by two, half है ये। अरे ये कैसी है, ये हाफ डिस्क है ना, तो भाई जितना रीजन है उसे एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड में रखा है उसी रीजन से तो क्या करूंगा मैं, मल्टीप्लाई करूंगा ना, तो क्या आएगा B naught, B naught magnetic field कितनी है, B naught pi R square by two. तो कौन सा ऑप्शन करेक्ट हो गया, बी। इसमें बच्चे ए लगा के आ जाते हैं, बी नॉट इंटू में पाई आर स्क्वायर, ठीक है। समझो इस बात को जरा, समझ में आया कि नहीं आया? हाँ भाई समझ में आया कि नहीं आया? चलो नेक्स्ट क्वेश्चन, एक और क्वेश्चन कर लेते हैं, एक और क्वेश्चन कर लेते हैं।
ठीक है, ये मेरे पास एक रीजन, ये लो भाई दो डिस्क हैं एक तरीके से इस प्रकार से। मैग्नेटिक फील्ड लाइन केवल इस रीजन में प्रेजेंट है, वो भी इनवर्ड। मैग्नेटिक फील्ड लाइन केवल इस रीजन में प्रेजेंट है, मैग्नेटिक फील्ड लाइन केवल और केवल इस रीजन में प्रेजेंट है। मैग्नेटिक फील्ड लाइन केवल और केवल कौन से रीजन में है, इस वाले रीजन में है। मैग्नेटिक फील्ड लाइन केवल और केवल इस वाले रीजन में है जिसका रेडियस ए है और इसका रेडियस क्या है, बी। और आपको magnetic flux जो बताना है वो दोनों के लिए बताना है। Magnetic flux जिसका रेडियस ए है उसके लिए भी बताओ, magnetic flux जिसका रेडियस बी है उसके लिए भी बताओ, दोनों के लिए बताना है। यानी स्मॉलर स्मॉलर डिस्क के लिए भी और बिगर डिस्क के लिए भी आपको magnetic flux बताना है। तो भाई साहब ऑप्शन दे दे जरा, ऑप्शन आपके पास ये रहा pi B naught. Magnetic field line ये कितनी है, यूनिफॉर्म है, कैसी है, यूनिफॉर्म, कांस्टेंट, यानी बी नोट, बी नोट है, डायरेक्शन क्या है, इनवर्ड। ठीक है, तो ऑप्शन आपके सामने ये रहे, B naught pi A square, B naught pi B square, option B, B naught pi A square, B naught pi A square, option C B naught pi B square, B naught pi B square, option D none of the above, none none मत लो और कुछ ले लो, ऑप्शन डी हम ये ले लेते हैं, B naught pi A square by two और ये आ गया B naught pi B square by two. बताओ कौन सा ऑप्शन है करेक्ट होगा, magnetic flux बताओ क्या होगा। ठीक है, magnetic flux हम पहले निकाल रहे हैं स्मॉलर, जिसका रेडियस स्मॉल ए, उसका फॉर्मूला क्या बनेगा, वो बनेगा बी डॉट डी एस। दोनों का, अरे भाई इसका एरिया भी अंदर, मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन भी अंदर, दोनों के बीच में एंगल क्या, एंगल क्या है जीरो, तो बी डी एस कोस जीरो जब हम करेंगे तो मैग्नेटिक फील्ड कितनी है, बी नॉट, एरिया क्या बनेगा पाई ए स्क्वायर। ठीक है, और जब magnetic flux निकालेंगे बड़े वाले के लिए तो हम क्या लिखेंगे, वही B dot D S, B dot D S दोनों सेम डायरेक्शन में, यानी बी डी एस कोस है जीरो, दोनों सेम डायरेक्शन में, तो B D S cos zero यानी B naught pi pi A square. अरे भाई इस रीजन में ही तो है, बाकी तो एमपीटी है ना, तो उतना ही रीजन से मल्टीप्लाई करेंगे जितने में प्रेजेंट है मैग्नेटिक फील्ड लाइन। अरे समझे कि नहीं समझे? That is the magnetic flux. ये हमारे पास क्या है, magnetic flux. अभी हमने magnetic flux निकालना सीखा था, अब हम आगे चलते हैं, चीजों को थोड़ा और जानते हैं, समझते हैं। ठीक है, क्या हुआ कि जो हमारे पास कोई क्लोज लूप है, अगर उस क्लोज लूप का magnetic flux टाइम के साथ चेंज कर रहा है तो उसके अंदर ईएमएफ इंड्यूस हो जाता है, यानी उसके अंदर करंट फ्लो करने लग जाता है, अपने आप ही करंट आ जाता है।
ठीक है, इनके बारे में किसने बताया? इसके बारे में बताया फैराडेज ने। सर फैराडेज ने इसके बारे में एक्सप्लेन किया कि ऐसा क्यों हो रहा है, उसके बारे में बताया, और साथ ही साथ किस जो डायरेक्शन, किस डायरेक्शन में जो करंट इंड्यूस होगा उसके बारे में लेंज लॉ ने बताया। लेंज लॉ हमें करंट की डायरेक्शन देता है, उसके बारे में हमें चर्चा करनी है। और क्वेश्चन वहीं से बनता है कि जो ईएमएफ इंड्यूस होता है वो कितने अमाउंट का होता है जब कोई क्लोज लूप दे रखा है, अगर उसकी कोई मैग्नेटिक फील्ड चेंज कर रही हो टाइम के साथ। क्या मैग्नेटिक फील्ड अगर किसी क्लोज लूप के साथ एसोसिएटेड है, अगर वो टाइम के साथ चेंज कर रही है, यानी उसका उसे क्लोज लूप का फ्लक्स टाइम के साथ चेंज कर रहा है, तो क्या होता है, उसके अंदर एक ईएमएफ प्रोड्यूस होता है। उसी के बारे में थोड़ी चर्चा करने वाले हैं। थोड़ा एक्सपेरिमेंटली इस बात को जानते हैं, हुआ क्या था ये एक्चुअली में, क्या हुआ है। हम इसको एक्सपेरिमेंट थोड़ा सा समझने की कोशिश करते हैं कि मैंने एक रिंग ले ली, ये रही मेरे पास एक रिंग। मैंने क्या ले ली, मैंने ले ली मेरे प्यारे बच्चों एक रिंग, ये रही रिंग। अब इस रिंग को मैंने एक गैल्वेनोमीटर से कनेक्ट कर दिया। किससे कनेक्ट कर दिया? गैल्वेनोमीटर। गैल्वेनोमीटर क्या होता है, जो स्मॉल अमाउंट का करंट है ना उसको मेजर कर पाता है। वेरी स्मॉल अमाउंट का करंट, यानी बहुत छोटे अमाउंट का जो करंट होता है उसको हम गैल्वेनोमीटर की सहायता से मेजर कर सकते हैं। इसलिए हमने यहां पर क्या कनेक्ट किया, एक गैल्वेनोमीटर कनेक्ट किया, एक एक वायर, एक वायर को सर्कल की फॉर्म में क्या कर दिया, एक सर्कल की फॉर्म बना दी और उसको रख दिया इस प्रकार से। और यहां पर मैंने एक मैग्नेट लिया, क्या लिया, मैग्नेट। अब ये मैग्नेट है नॉर्थ पोल और ये क्या है, साउथ पोल। अब क्या हो रहा है, ये जो मैग्नेट है ये किस पे है, रेस्ट पर है। देखो समझना, एक एक केस समझेंगे। ये रेस्ट पर है और जो गैल्वेनोमीटर के साथ जो कोयल अटैच है ये भी हमारे किस पर है मेरे प्यारे बच्चों, ये भी रेस्ट पर है। और जब रेस्ट है तो ये मैग्नेट है, मैग्नेट क्या प्रोड्यूस करेगा, मैग्नेटिक फील्ड लाइन, भाई बिल्कुल करेगा। तो इस मैग्नेट ने मैग्नेटिक फील्ड लाइन प्रोड्यूस करी इस प्रकार से, इस प्रकार से मैग्नेटिक फील्ड लाइन प्रोड्यूस करी। यानी इस मैग्नेट से क्या हो रहा है, इस मैग्नेट से क्या हो रहा है, ऐसे समझो, इस मैग्नेट से इस प्रकार से मैग्नेटिक फील्ड लाइंस प्रोड्यूस हो रही, यानी ऐसे जा रही है मैग्नेटिक फील्ड लाइन। इसमें से भाई मैग्नेटिक फील्ड लाइन प्रोड्यूस हो रही है ना, अरे भाई मैग्नेट है, मैग्नेट में क्या होगा, मैग्नेटिक फील्ड लाइंस प्रोड्यूस होंगी। तो नॉर्थ पोल से मैग्नेटिक फील्ड लाइंस निकल रही है, नॉर्थ पोल से मैग्नेटिक फील्ड लाइन निकल रही है। तो इस क्लोज लूप में से कितनी number of magnetic field line, दो जा रही हैं। यानी इस क्लोज लूप से अगर इस क्लोज लूप के लिए magnetic flux पूछूं तो क्या होगा, जो मैग्नेटिक फील्ड होगी वो और इसका जो एरिया होगा वो एरिया, यानी पाई आर स्क्वायर, यानी ये होगा। क्या ये magnetic flux चेंज करेगा? नहीं करेगा, क्योंकि मैग्नेटिक फील्ड है वो चेंज नहीं करेगा, क्योंकि मैग्नेटिक फील्ड तो कांस्टेंट है।
इस बात को ऐसे समझो, यानी magnetic flux का मतलब समझ गया आ गया कि इस लूप में से जित कितनी number of magnetic field line normally pass करके गई, वही तो है magnetic flux. तो यानी इसका जो magnetic flux है वो कांस्टेंट रहने वाला है। अब जरा इसको ऐसे समझो कि मान लो दो मैग्नेटिक फील्ड लाइन गई है ना इसमें से, तो magnetic flux इसका क्या है, कांस्टेंट है, यानी दो है एक तरीके से समझो कि मान लो दो number of magnetic field line यहां से पास कर गई परपेंडिकुलर, ऐसे मान लो, समझो समझने के लिए, तो इसका magnetic flux क्या रहेगा, वो कांस्टेंट रहेगा, क्योंकि मैग्नेट भी कांस्टेंट है और ये सिस्टम भी कांस्टेंट है। तो क्या इसमें किसी प्रकार का कोई करंट देखने को मिलेगा? कुछ नहीं देखने को मिलेगा, ये एज it is है, गैल्वेनोमीटर कोई डिफ्लेक्शन शो नहीं करेगा। लेकिन अब मैं क्या करूं, ये जो मेरे पास मैग्नेट था, इस मैग्नेट को मैं पास लाने लगा, यानी ये नॉर्थ पोल और ये साउथ पोल, इस मैग्नेट को मैं क्या करने लगा, पास लाने लगा। यानी अब ये जो मैग्नेट है ये we velocity से जा रहा है, कितने से जा रहा है भाई साहब, वी वेलोसिटी से जा रहा है। और ये हमारे पास कोयल थी और इसको हमने एक गैल्वेनोमीटर से अटैच कर रखा है। जब इसको मैं we velocity से मूव करा रहा हूं, यानी जब ये इसके पास आ रहा है, तो इसमें से जो मैग्नेटिक फील्ड लाइन पहले दो थी, अब धीरे धीरे number of magnetic field line इनमें ज्यादा जाने लगेंगी। क्यों क्यों ज्यादा जाने लगेंगी? क्योंकि ये तो मैग्नेट है, इसमें से तो मैग्नेटिक फील्ड लाइन निकल रही है, अभी दो पास कर रही है। अब थोड़ी देर में अगर ये मैग्नेट यहां आ जाएगा तो मैग्नेटिक फील्ड लाइन ज्यादा क्रॉस करेंगी, तो magnetic flux क्या करेगा, चेंज करेगा। अब क्या हो रहा है, जब इस मैग्नेट को मैं इस कोयल के पास ला रहा हूं, इस क्लोज लूप के पास ला रहा हूं, तो इस क्लोज लूप के पास है यानी number of magnetic field line अब ज्यादा क्रॉस करने लगी, यानी इसका फ्लक्स ज्यादा हो गया, यानी अब फ्लक्स क्या हुआ, चेंज हुआ। जैसे इसका फ्लक्स चेंज होने लगा तो इस गैल्वेनोमीटर ने डिफ्लेक्शन शो किया, यानी इस कोयल के अंदर करंट आ गया। इस कोयल के अंदर क्या आया, करंट आया। अब इस कोयल में करंट आया है तो इसका मतलब इस कोयल में कोई ना कोई ईएमएफ आया है। भाई करंट कब आएगा? करंट तभी तो आएगा जब उसमें कोई ईएमएफ होगा। बिना ईएमएफ के करंट आ सकता है क्या? नहीं आ सकता। यानी क्या यहां से खेल निकला, यहां से यह खेल निकल कर आया, अगर कोई क्लोज लूप है समय के साथ अगर उसका magnetic flux चेंज हो रहा है तो उसके अंदर ईएमएफ प्रोड्यूस होता है, अगर उसमें ईएमएफ है तो उसमें करंट फ्लो करता है। अब क्या देखा गया, अब जो ये करंट है ये क्यों प्रोड्यूस हो रहा है भाई, इसमें ईएमएफ है वो क्यों प्रोड्यूस हो रहा है? अब ये क्या देखा गया, अब देखिएगा अब जो करंट है वो किस डायरेक्शन में हुआ, ये सब देखा गया। इन्होंने क्या देखा, इन्होंने देखा कि जब रेस्ट पर था तो कोई चेंजेस नहीं था, कोई बदलाव कुछ देखने को नहीं मिला, लेकिन जैसे मूव करने लगा इसके साथ, इसके साथ जो फ्लक्स है, फ्लक्स क्या होता है, B into A, B into A, यानी इस कोयल के साथ जो फ्लक्स अटैच है वो फ्लक्स क्या करने लगा, टाइम के साथ चेंज करने लगा। जब टाइम के साथ फ्लक्स चेंज करने लगा तो इसके अंदर क्या कर, क्या इंड्यूस हुआ, इसके अंदर ईएमएफ इंड्यूस हुआ।
ईएमएफ, ईएमएफ क्या हो गया इसके अंदर? इंड्यूस हो गया, यानी इंड्यूस ईएमएफ। इसके अंदर क्या इंड्यूस हुआ? इसके अंदर क्या इंड्यूस हुआ? अरे चल जा यार, इसके अंदर क्या इंड्यूस हुआ? इसके अंदर ईएमएफ इंड्यूस हो गया, इंड्यूस ईएमएफ। क्या इंड्यूस हो गया? ईएमएफ। जब ईएमएफ इंड्यूस हुआ तो इसका मतलब करंट इंड्यूस, करंट क्या हुआ इसके अंदर? इंड्यूस हुआ। अब कमाल की बात यह है कि करंट इंड्यूस हो रहा है किस डायरेक्शन में होगा। अब क्या है कि कोई भी चीज है वो नहीं चाहती कि उसमें कोई बदलाव आए। जैसे एग्जांपल के तौर पे नेचर का, भाई ये नेचर का नियम है, नेचर उस पर काम करता है, उसी पे चलता है कि कोई आदमी रेस्ट पर है तो वो जिंदगी भर रेस्ट पर रहना चाहता है, वो नहीं चाहता उसमें कोई मोशन आए, वो चाहता ही नहीं, वो अपोज करता है मोशन का हमेशा। अरे भाई इनर्शिया पढ़ते तो हैं, इनर्शिया पढ़ते तो हैं, ये नेचर है, नेचर भाई कोई भी चीज में बदलाव चाहता ही नहीं है, नेचर नहीं, नेचर का ये लो है, यानी कोई भी चीज है वो उसमें नहीं चाहता कि उसमें कोई प्रकार का बदलाव आए, यानी कोई रेस्ट पे है तो रेस्ट पे रहना चाहेगा, कोई मोशन में है तो मोशन में रहना चाहेगा। तो ऐसा इसके साथ है, इसके साथ जो फ्लक्स पहले अटैच था, मान लो कोई कुछ फ्लक्स था पांच, पांच वेबर कुछ फ्लक्स था, तो ये कहेगा कि मेरे पास पांच वेबर ही फ्लक्स रहना चाहिए, मेरा फ्लक्स ना तो बढ़े ना घटे। लेकिन जब मैंने इस, इस मैग्नेट को जब मैं पास लेके जाने लगा, जब मैं इसको पास लेके जाने लगा तो इसका फ्लक्स इंक्रीज करने लगा, लेकिन ये चाहता ही नहीं है कि इसके फ्लक्स में कोई चेंज आए, तो ये क्या करेगा, उस फ्लक्स को अपोज करेगा। तो वो अपोज जब करेगा तो वो इस प्रकार से करंट को इंड्यूस करेगा कि ताकि वो जो फ्लक्स इंक्रीज हो रहा है वो ना हो सके, यानी उस फ्लक्स को वो डिक्रीज करना चाहेगा। अब इस केस में जो ये फ्लक्स है यानी इंक्रीज कर रहा है, तो करंट किस डायरेक्शन में इंड्यूस होगा, इसने लेंज ने बताया था, थोड़ा अब हम समझ भी लेते हैं यहां पर भी। वो इसका अपोज करता है, जो फ्लक्स में जो चेंज आ रहा है उसका अपोज करता है। अब देखो क्या होगा, अब ये जैसे जैसे पास आएगा तो फ्लक्स क्या करेगा, बढ़ेगा। अब समझना कि मेरे पास ये है कोयल, ये इस प्रकार की ऐसी ये कोयल है, और ये कोयल है, और ये समझना ये कोयल है, और ये है बार मैग्नेट, ये है बार मैग्नेट। अभी कोयल और बार मैग्नेट रेस्ट पे है, ठीक है। अब मेरे को एक बात बताओ, इसमें से इस कोयल में से मान लो दो मैग्नेटिक फील्ड जा रही है, यानी फ्लक्स कितना है, दो वेबर, तो चेंज नहीं हो रहा, तो इसमें कोई करंट इंड्यूस नहीं होगा। लेकिन जैसे ही इस बार मैग्नेट को पास लाने लगा तो फ्लक्स की वैल्यू घटने लगी। अब फ्लक्स की वैल्यू घट रही है तो इसके अंदर क्या इंड्यूस हुआ, करंट, क्योंकि वो उस फ्लक्स को इंक्रीज नहीं करना चाहता, तो करंट किस डायरेक्शन में इंड्यूस होगा बताओ जरा। अगर ये इधर जा रहा है तो number of magnetic field line इस डायरेक्शन में बढ़ रही है ना, इंक्रीज कर रही है ना, तो ये चाहेगा कि ये कोयल अपनी मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस करे, वो भी अपोजिट डायरेक्शन में। तो अपोजिट डायरेक्शन में कैसे कर, कैसे कोयल प्रोड्यूस करेगा, करंट फ्लो करेगा। अब राइट हैंड थंब रूल से अगर करंट इसमें कैसे फ्लो करने लग जाए, अगर इसमें यानी ये जो कोयल है इसमें करंट कैसे फ्लो करने लग जाए, क्लॉकवाइज के एंटी क्लॉकवाइज, क्लॉकवाइज डायरेक्शन में, भाई ये कोयल था, यहां बार मैग्नेट था, ये कोयल, ये बार मैग्नेट, ये बार मैग्नेट पास आ रहा है तो number of magnetic field line increase कर रही है, यानी फ्लक्स इंक्रीज कर रहा है। तो ये चाहता है फ्लक्स इंक्रीज ना करे। अगर अगर ये इसमें देखो, इसमें करंट अब कैसे प्रोड्यूस करेगा, एंटी क्लॉकवाइज। अगर इसमें करंट एंटी क्लॉकवाइज हो जाए, यानी करंट एंटी क्लॉकवाइज फ्लो करने लग जाए, तो भाई एंटी क्लॉकवाइज जब किसी कोयल के अंदर एंटी क्लॉकवाइज, यानी जब कोयल में करंट फ्लो करता है मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस करता है ना, राइट हैंड थंब रूल पीछे बताया था। तो अगर करंट इसमें एंटी क्लॉकवाइज होगा तो मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन क्या होगी, इधर। लेकिन बार मैग्नेट किधर आ रहा है, इधर। तो ये बार मैग्नेट जब इधर आ रहा है तो मैग्नेटिक फील्ड लाइन इधर बढ़ा रहा है। लेकिन अगर करंट एंटी क्लॉकवाइज फ्लो करने लगा तो ये क्या करने लगेगा, बार मैग्नेट, यानी ये कोयल खुद के अंदर करंट प्रोड्यूस करेगी ताकि जो मैग्नेटिक फील्ड लाइन इस साइड बढ़ रही थी उसको वो डिक्रीज कर सके। तो इसलिए ये अपने अंदर एंटी क्लॉकवाइज करंट को प्रोड्यूस करेगी ताकि वो मैग्नेटिक फील्ड लाइन को डिक्रीज कर सके। यानी किस डायरेक्शन में करंट फ्लो करेगा, अगर मैं बात करूं तो इसके अंदर एंटी एंटी क्लॉकवाइज, क्योंकि हाँ एंटी क्लॉकवाइज, क्लॉकवाइज बना रहा हूं मैं भी, किस डायरेक्शन में करंट फ्लो करेगा इसमें एंटी क्लॉकवाइज अपोज करेगा। समझ रहे हो ना इस बात को, ऐसे समझ लो फिर से कि भाई ये मेरे पास कोयल है। देखो मैं फिर से पास आके आपको अच्छे से समझाना चाहूंगा कि ये डायरेक्शन कैसे है। देखो करंट कैरिंग वायर जो होती है, जो लूप होता है सर्कुलर लूप जिसमें करंट फ्लो कर रहा है, तो मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस करता है, करता है कि नहीं करता? जिस डायरेक्शन में करंट फ्लो कर रहा है, राइट हैंड थंब रूल से हम निकालते थे, जिस डायरेक्शन में करंट फ्लो कर रहा है उधर उंगली को घुमाओ, अंगूठा क्या देता था, मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन, ये सिखाया। अब ये हमारे पास लूप है, ये हमारे पास सर्कुलर लूप है और ये है बार मैग्नेट। अब बार मैग्नेट इसके पास जा रहा है, जब पास जाएगा तो इस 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 क्लोज लूप में से magnetic flux इंक्रीज करेगा। अब ये चाहता नहीं है फ्लक्स इंक्रीज करे, तो ये क्या करेगा, अपने अंदर करंट फ्लो कराए। कैसे करंट फ्लो कराएगा, anti clockwise. Anti clockwise current flow कराए, अंगूठा किधर है, इधर, मैग्नेटिक फील्ड लाइन इधर बढ़ रही थी ना जब बार मैग्नेट जा रहा था, लेकिन अगर करंट इसमें एंटी क्लॉक क्लॉकवाइज रिवॉल्व करने लगा तो उसने मैग्नेटिक फील्ड लाइन किधर प्रोड्यूस करी, इधर, यानी वो उसको डिक्रीज, यानी मैग्नेटिक फील्ड लाइन को डिक्रीज करना चाह रहा है। तो करंट की डायरेक्शन कैसी आ जाएगी यहाँ पे, एंटी क्लॉकवाइज। यहां पर क्या इंड्यूज हुआ, ईएमएफ इंड्यूज हुआ, और जो ये ईएमएफ इंड्यूज हुआ है यहां पर, यहां पर जो ईएमएफ इंड्यूज, उसकी वजह से क्या हुआ, करंट इंड्यूज हुआ। और करंट इस प्रकार से इंड्यूज होता है सर्किट में ताकि जो फ्लक्स है वो चेंज हो रहा है उसका अपोज कर सके। अगर ये बार मैग्नेट जो है अगर दूर जाने लगेगा तो करंट किस डायरेक्शन में फ्लो करेगा भाई, समझो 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 जरा। अब अब ये कॉइल थी, ये कॉइल थी ना गैल्वेनोमीटर के साथ, और ये बार मैग्नेट है, ये नॉर्थ पोल और ये south pole. Magnetic field line ऐसे निकल रही है, ऐसे इसमें अंदर आ रही है। अब क्या होगा, अगर ये बार मैग्नेट दूर जाएगा तो इसके साथ जो फ्लक्स है वो तो डिक्रीज करेगा, यानी फ्लक्स जो है वो क्या कर रहा है, डिक्रीज कर रहा है। ये चाहता नहीं इसमें फ्लक्स डिक्रीज हो। फ्लक्स क्यों डिक्रीज कर रहा है? क्योंकि मैग्नेटिक फील्ड लाइन डिक्रीज कर रही है। तो ये क्या करेगा, इस प्रकार से मैग्नेटिक फील्ड लाइन को प्रोड्यूस करेगा ताकि ये जो मैग्नेटिक फील्ड लाइन डिक्रीज करी ये डिक्रीज ना करे, ये बढ़े। ये नहीं चाहता इसमें चेंज आए। अगर ये दूर जाएगा तो क्या होगा, अब अब समझो, फिर से समझो यही बात, यही बात देखो मैंने बताया, फ्लक्स डिक्रीज करेगा मतलब मैग्नेटिक फील्ड लाइन डिक्रीज करेगा। ये कोयल था, ये हमारे पास कोयल है और ये हमारे पास है बार मैग्नेट। अब ये बार मैग्नेट दूर जा रहा है मेरे प्यारे बच्चों, ये बार मैग्नेट जब दूर जाएगा तो होगा क्या भाई, ये नॉर्थ पोल था ना, जब दूर जाएगा अब इसमें से number of magnetic field line कम हो गई, कम पास कर रही है, यानी फ्लक्स इसमें डिक्रीज कर रहा है। तो ये चाहेगा, यानी ऐसे जा रही थी मैग्नेटिक फील्ड लाइन, अब ये चाहेगा कि इस डायरेक्शन में मैग्नेटिक फील्ड लाइन को प्रोड्यूस करूं ताकि जो डिक्रीमेंट आ रहा है वो मैं हटा सकूं, रिमूव कर सकूं, क्योंकि ये दूर जाएगा। अब पहले 10 मैग्नेटिक फील्ड लाइन जा रही थी, अब 5 जाने लगी, लेकिन मैग्नेटिक फील्ड लाइन तो इसी डायरेक्शन में जा रही है, तो ये करंट कैसे फ्लो कराएगा, क्लॉकवाइज, यानी मैग्नेटिक फील्ड लाइन इधर प्रोड्यूस करे, तो ये करंट कैसे फ्लो कराएगा, क्लॉकवाइज, क्योंकि जब ये बार मैग्नेट दूर जाने लगा तो flux, magnetic field line decrease करने लगी, फ्लक्स डिक्रीज करने लगा। ये नहीं चाहता फ्लक्स डिक्रीज करे, तो फ्लक्स को इंक्रीज करने के लिए ये क्लॉकवाइज डायरेक्शन में करंट को फ्लो कराएगा ताकि फ्लक्स डिक्रीज ना करे। ये चेंजिंग, जब कभी कोई क्लोज लूप होता है उसमें जब कभी हमारा magnetic flux चेंज करता है तो उसमें ईएमएफ आएगा ही आएगा। ईएमएफ आएगा तो उसका मतलब उसमें करंट भी फ्लो करेगा। तो यानी इसके अंदर जो करंट है वो कैसे फ्लो करेगा बताओ, इसके अंदर जो करंट है वो कैसे फ्लो करेगा, क्लॉकवाइज की एंटी क्लॉकवाइज बताओ, क्लॉकवाइज डायरेक्शन, कैसे, क्लॉकवाइज। अब एक और कमाल की बात देखो, ये दो केस तो पढ़ ली, अब ये रेस्ट पर है, ये भी रेस्ट पर है। अगर मैं इसका एरिया बढ़ा दूं तो, अभी एरिया कुछ है, अब एरिया ज्यादा कर दूं, अब मान लो मैंने इसका एरिया क्या कर दिया, समझना, इसका एरिया ये कर दिया, अब इसमें मैग्नेटिक फील्ड लाइन ज्यादा भी तो पास कर रही है, यानी यानी जो फ्लक्स है ना वो फ्लक्स कैसे चेंज कर सकता है भाई, या तो एरिया चेंज कर दो या मैग्नेटिक फील्ड लाइन चेंज कर दो या फिर इनके बीच में जो एंगल है उसको चेंजेस करने लग जाओ, तो फ्लक्स चेंज होगा ही होगा। अगर फ्लक्स चेंज होगा तो उसमें क्या होगा भाई, ईएमएफ प्रोड्यूस होगा। ईएमएफ प्रोड्यूस होगा तो इस मतलब करंट इंड्यूस होगा। अब देखो, अब इसका एरिया इंक्रीज कर दूंगा तो मैग्नेटिक फील्ड लाइन ज्यादा क्रॉस करेंगी ना, तो उसका अपोज करेगा ये, अपोज करने के लिए करंट कैसे फ्लो करेगा, एंटी क्लॉकवाइज, क्योंकि चाहता नहीं फ्लक्स इंक्रीज करे। अगर इसका एरिया को मैं छोटा करने लगूं तो क्या होगा, magnetic field, magnetic field line decrease करेंगे, यानी फ्लक्स डिक्रीज करेगा, तो करंट कैसे फ्लो कराएगा, क्लॉकवाइज।
अरे यार समझे कि नहीं समझे? यानी यानी इसके अंदर जो ईएमएफ प्रोड्यूस हो रहा है, इसके अंदर जो करंट हमें देखने को मिल रहा है, वो जो करंट है वो किसके बराबर होता है? वो ईएमएफ बराबर होता है माइनस, यानी हमें जो ईएमएफ देखने को मिलता है इसके अंदर जो ईएमएफ इंड्यूस हुआ है वो बराबर होता है d phi by D T. ये सिंपल सी बात है, कितना? D phi by D T, इतने अमाउंट का, यानी फ्लक्स को टाइम के साथ डिफरेंशिएट कर दो तो उसके अंदर हमारे पास ईएमएफ मिल जाएगा, यानी इतना ईएमएफ प्रोड्यूस हो रहा है। नेगेटिव साइन क्या रिप्रेजेंट कर रहा है? नेगेटिव साइन यहां पर रिप्रेजेंट कर रहा है कि जो फ्लक्स चेंज हो रहा है उसका अपोज करता है, उसका अपोज करता है। जिस डायरेक्शन में फ्लक्स इंक्रीज कर रहा है तो उसके अपोजिट डायरेक्शन में ईएमएफ प्रोड्यूस होगा, ऐसे समझो। ठीक है, समझेगा नहीं समझे? उसका अपोज करता है, ये बता रहा है। तो इसी पर फेराडे ने फेराडे ने बताया था, फेराडे ने बताया था, फेराडे ने क्या कहा था कि जो लूप है उसके अंदर जो ईएमएफ प्रोड्यूस होगा वो इतने अमाउंट का होगा, ये फेराडे ने कहा था। ये ही फैराडे लॉ है, that is the Faraday law. Faraday law क्या कहता है? वो यही कहता है कोई भी क्लोज लूप हो, कोई भी क्लोज कॉइल हो, अगर समय के साथ उसका फ्लक्स चेंज कर रहा है तो उसके अंदर ईएमएफ प्रोड्यूस होगा ही होगा। That is the Faraday law. यानी ईएमएफ हम जब भी निकालेंगे मैग्नीट्यूड तो d phi by D T से भी निकाल सकते हैं। मैग्नीट्यूड निकालने की बात की गई, ये हमारे पास क्या है? मैग्नीट्यूड, मैग्नीट्यूड, ठीक है, ये क्या है? मैग्नीट्यूड। ये हमारे पास फेराडे लॉ है। फिर उसके बाद लेंज लॉ आया। लेंज लॉ ने क्या बताया? डायरेक्शन के बारे में बात की कि किस डायरेक्शन में वो करंट इंड्यूस होगा, मैं समझा चुका हूं, क्योंकि वो फ्लक्स का इंक्रीज करेगा। यही इसने ये बात लिखी है। क्या क्या कहा है? This law states that the direction of induced current in such that it opposes the cause. ये उसको अपोज करेगा जो कारण है। कारण क्या है? Change in flux. It opposes the cause which produce it. जिसने इसको प्रोड्यूस किया है उसी का अपोज करता है, उसी का अपोज करता है। That is it opposes the change in magnetic flux. इसने लिखा भी है बात, क्योंकि करंट इसके अंदर करंट क्यों आया है? magnetic flux के चेंज होने की वजह से। तो ये उसी का अपोज करता है, उसको अपोज करते हुए वो सर्किट में करंट प्रोड्यूस होता है। वो इस प्रकार से सर्किट में करंट प्रोड्यूस होता है ताकि वो अपोज कर सके। That is the Lenz law. यही मैंने समझाया था अभी एग्जांपल लेके, भाई कोयल का और इसका एग्जांपल लेके यही समझाया था। और समझो, मान लो मान लो ये है मेरे पास कोयल, और मैग्नेटिक फील्ड दे रखी है भाई, इसको, इस कोयल को एक मैग्नेटिक फील्ड में रख दिया ऐसे समझो, और मैग्नेटिक फील्ड टाइम के साथ क्या दे रखी है, ये दे रखी है बी नॉट टी टाइम के साथ, यानी टाइम के साथ मैग्नेटिक फील्ड लाइन बढ़ रही है, यानी टाइम के साथ मैग्नेटिक फील्ड लाइन की स्ट्रेंथ बढ़ रही है, तो फ्लक्स क्या होगा, फ्लक्स क्या होगा बताओ भाई, इसका एरिया आर है ना, तो फ्लक्स क्या बनेगा, ये बनेगा B naught T pi R square, यही तो फ्लक्स होगा। मैग्नेटिक फील्ड जो है उसको एरिया से मल्टीप्लाई कर दो, तो ये फ्लक्स है। अब टाइम के साथ क्या फ्लक्स इंक्रीज कर रहा है, बिल्कुल टाइम के साथ फ्लक्स इंक्रीज कर रहा है। मैग्नेटिक फील्ड लाइन इंक्रीज किस डायरेक्शन में कर रही है, अंदर की तरफ, यानी फ्लक्स चेंज कर रहा है ना टाइम के साथ, फ्लक्स चेंज कर रहा है तो इसके अंदर क्या आएगा, ईएमएफ प्रोड्यूस होगा। अब ईएमएफ, अब देखो मैग्नेटिक क्या हो रहा है, क्या हो रहा है भाई साहब, मैग्नेटिक फील्ड लाइन इंक्रीज कर रही है तो फ्लक्स भी इंक्रीज कर रहा है, तो ये फ्लक्स चेंज कर रहा है ना, तो करंट अब इस प्रकार से प्रोड्यूस होगा ताकि जो ये फ्लक्स चेंज हुआ है ये चेंज ना हो पाए। अब करंट कैसे प्रोड्यूस करूं, मान लो इसके अंदर करंट हमारा किस डायरेक्शन में आ गया, मान लिया कि करंट हमारा क्लॉकवाइज आ गया, सॉरी एंटी, पहले क्लॉकवाइज ले लेते हैं, करंट मैंने क्लॉकवाइज ले लिया, कैसे ले लिया, clockwise, right hand thumb rule. अगर करंट क्लॉकवाइज फ्लो कर रहा है तो मैग्नेटिक फील्ड लाइन किधर प्रोड्यूस करेगा, अंदर की तरफ। पहले ही टाइम के साथ magnetic field line produce, magnetic field line पहले ही टाइम के साथ मैग्नेटिक फील्ड लाइन की स्ट्रेंथ बढ़ रही थी ना, अब करंट इस प्रकार से और फ्लो करने लग गया तो मैग्नेटिक फील्ड लाइन की स्ट्रेंथ ये और इंक्रीज करेगा, तो ये तो फ्लक्स का अपोज कर ही नहीं रहा। तो फ्लक्स का अपोज करने के लिए कैसे इसको करंट को फ्लो करना पड़ेगा, कैसे करंट को फ्लो करना पड़ेगा इसको एंटी क्लॉकवाइज। देखो राइट हैंड थंब रूल, इस डायरेक्शन में अगर करंट फ्लो कर रहा है जो इंड्यूस हुआ है तो वो मैग्नेटिक फील्ड लाइन किधर प्रोड्यूस करेगा, बाहर, और अंदर की तरफ मैग्नेटिक फील्ड लाइन इंक्रीज हो रही थी, इस करंट ने किधर किया, बाहर, यानी अंदर इंक्रीज हो रहे है, ये ये बाहर आ रहा है तो ये डिक्रीज कर रहा है, डिक्रीज कर रहा है तो फ्लक्स जो इंक्रीज हो, इंक्रीज हो रहा था उसको ये डिक्रीज करने की कोशिश कर रहा है, यानी उसको चेंज नहीं होने देना, देना चाह रहा है। यही है Lenz's Law, ये डायरेक्शन ऐसे ही बताता है, यानी जो ये फ्लक्स है ना, जो इस फ्लक्स में जो चेंज आ रहा है उस चेंज को अपोज करता है। जो करंट इंड्यूस होगा वो इस प्रकार से इंड्यूस होगा ताकि जो फ्लक्स में चेंज आए उसका वो अपोज करे। और यही डेफिनेशन में लिखा है, this law states that the direction of induced current in such that it oppose the cause, it opposes the cause which produce it, that is it opposes the change in magnetic flux, that is the Lenz law. ये क्या है हमारा Lenz's Law है। अगर हमें ईएमएफ निकालना हो, जैसे इसके अंदर करंट निकाल रहे हैं, अगर मैं बात करूं तो ईएमएफ कितना प्रोड्यूस होगा, तो उसका सिंपल सा formula minus d phi by d t, change in flux minus d phi by d t, change in flux. अगर खाली मैग्नीट्यूड निकालना हो तो d phi by d t लिख दो। और यहां पर जो ये नेगेटिव साइन है किसको रिप्रेजेंट करता है भाई, ये अपोज को रिप्रेजेंट करता है।
ठीक है, ये क्या है? Lenz's Law है। चलो भाई आगे चलते हैं, अब कुछ क्वेश्चन प्रॉब्लम करते हैं, समझते हैं क्या है ये। Next question, find out, find out, find out induced current, find out induced current, find out induced current, induced current in the loop, in the loop. क्या है कि आपको इंड्यूस्ड करंट बताना है लूप के अंदर। ये मेरे पास क्या है? ये मेरे पास है एक, मैग्नेटिक फील्ड लाइंस है। कैसी है? एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड लाइंस है। कैसी है? एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड लाइन। जरा समझिएगा इस बात को। और जो मैग्नेटिक फील्ड लाइन है वो कितनी है? बी नोट, यानी टाइम के साथ चेंज नहीं करी, यानी कांस्टेंट है। और इसके अंदर मैंने एक लूप ये रख रखी है, एक मैंने क्या रख दिया, एक रिंग रख दी इस प्रकार से, ये रही रिंग, ठीक है। और इसका रेडियस क्या है? आर। इस रिंग का जो रेजिस्टेंस है वो कितना है? इस रिंग का हमें रेजिस्टेंस दे रखा है, वो रेजिस्टेंस हमारे पास कितना है? वो रेजिस्टेंस है स्मॉल are. तो आपसे पूछ रहा है कि इस रिंग के अंदर जो इंड्यूस करंट होगा उसकी वैल्यू क्या होगी, उसकी वैल्यू क्या होगी। अगर मैं ऑप्शन दूं, पहला, पहला ऑप्शन जीरो, ऑप्शन बी, दूसरा हमारे पास क्या है B naught pi A square, option C हमारे पास क्या है B naught pi A square by two, option D हमारे पास क्या है नन ऑफ the above, या फिर इनमें से कोई नहीं, नन ऑफ the above. बताओ कौन सा ऑप्शन इसका करेक्ट होगा इस क्वेश्चन में, कौन सा ऑप्शन है जो करेक्ट होगा। आपको क्या निकालना है? इंड्यूस करंट। तो सबसे पहली बात, क्या इसके अंदर इंड्यूस करंट होगा कि नहीं होगा? अच्छा, इंड्यूस करंट निकालना है तो सबसे पहले हमें क्या निकालना पड़ेगा? ईएमएफ। जो ईएमएफ जो इंड्यूस हुआ है वो, यानी ईएमएफ निकालने का फॉर्मूला आपको पता ही है, वो हमने निकाला है अभी भी d phi by D T. हम केवल मैग्नीट्यूड की बात करें कि कितना ईएमएफ इंड्यूस होगा, तो वो सीधा क्या है d phi by D T. और ये फाई बी है क्या? फाई बी हमारे पास यहां पर क्या है? ये है magnetic flux. क्या है ये? Magnetic flux. यानी आपको पहले ईएमएफ निकालना पड़ेगा, अगर ईएमएफ आ गया तो करंट निकाल लोगे, ठीक है। अच्छा, करंट कैसे निकालोगे जो इंड्यूस करंट है? अरे भाई जो ईएमएफ है, ईएमएफ है जो हमारे पास ईएमएफ आया है उसको हम क्या करेंगे? रेजिस्टेंस से डिवाइड कर देंगे तो करंट आ जाएगा। अरे V is equal to I R, Ohm's law वही तो है। तो सबसे पहले आपको ईएमएफ निकालना है, तो हम सबसे पहले ईएमएफ निकालते हैं। ईएमएफ निकालने के लिए हमें क्या चाहिए? Magnetic flux. तो magnetic flux क्या होगा सिस्टम के लिए? वो होगा B डॉट डी एस। अरे भाई B dot D S, area vector अंदर, मैग्नेटिक फील्ड लाइन अंदर, रेडियस क्या है? रेडियस देखो मैग्नेटिक फील्ड लाइन किधर है? अंदर है। एरिया वेक्टर भी किधर है? अंदर है।
एरिया वेक्टर भी अंदर, मैग्नेटिक फील्ड लाइन भी अंदर, तो यानी बी डॉट है डी एस को हम क्या लिखेंगे, यहां पर लिख देंगे B D S cos zero. तो यानी हमारे पास magnetic flux की वैल्यू आ गई बी डी एस, यानी मैग्नेटिक फील्ड लाइन कितनी है B naught, area D S, area क्या बन गया B naught pi R square. तो हमारे पास ये फ्लक्स आ गया। और ईएमएफ की वैल्यू निकालेंगे कैसे, वो हम कैसे निकालेंगे, d phi by d t, time के साथ इसको डिफरेंशिएशन कर लो। Magnetic flux कांस्टेंट है उस रिंग के लिए, उस रिंग के लिए magnetic flux टाइम के साथ चेंज कर ही नहीं रहा। जब भी टाइम के साथ magnetic flux चेंज नहीं करेगा तो कोई ईएमएफ प्रोड्यूस नहीं होगा, कोई ईएमएफ नहीं होगा तो कोई करंट नहीं होगा। यानी टाइम के साथ इसको डिफरेंशिएट करो जरा, B naught by R square, अरे ये तो सारा कांस्टेंट है ना, तो ईएमएफ क्या आया जीरो। अगर ईएमएफ जीरो है तो इंड्यूस करंट भी क्या होगा, अरे इंड्यूस करंट भी क्या होगा जीरो। यानी इसका कौन सा ऑप्शन करेक्ट है, ए। अभी अभी समझाया है। ईएमएफ कब प्रोड्यूस होता है, ईएमएफ जब प्रोड्यूस होता है जब क्या हो रहा हो, समय के साथ magnetic flux चेंज कर रहा हो। जब किस, जब कभी किसी सिस्टम में समय के साथ magnetic flux चेंज करता है तो उसमें ईएमएफ प्रोड्यूस होता है, that is the EMF is equal to d phi by d t. ठीक है, चलो सेम क्वेश्चन लेते हैं, कॉन्सेप्ट समझाना है ना मेरे को, तो कॉन्सेप्ट समझ लेते हैं। सेम क्वेश्चन ये रहा भाई, सेम क्वेश्चन, सेम क्वेश्चन ये रहा। मैग्नेटिक फील्ड इस बार कितनी है, इस बार है बी नॉट टी स्क्वायर, यानी टाइम के साथ जो मैग्नेटिक फील्ड लाइन है इस रीजन में वो इंक्रीज कर रही है। जैसे जैसे टाइम बढ़ रहा है वैसे वैसे मैग्नेटिक फील्ड लाइन क्या कर रही है, इंक्रीज कर रही है। टी क्या है, टाइम। ठीक है, हमने यहां पर एक रिंग ले ली, क्या ले ली हमने, फिर से एक रिंग ले ली जिसका रेडियस क्या है, आर। आपको क्या निकालना है, इस रिंग के अंदर जो करंट इंड्यूस होगा वो बताना है। Find out, find out, find out, find out, find out, find out induce current, find out induce, induce current in the loop, induce current in the loop. इस लूप के अंदर जो करंट इंड्यूस होगा वो आपको बताना है। और क्या गिवन है, इसका रेजिस्टेंस हमें दे रखा है, इस लूप का नेट रेजिस्टेंस हमें क्या दे रखा है, स्मॉल are. तो बताओ इंड्यूस करंट इसमें कितना होगा। ये रहा नेक्स्ट एग्जांपल, नेक्स्ट एग्जांपल आपके सामने ये रहा। शाबाश, निकाले जरा। अगर आपको इंड्यूस करंट आई निकालना है ना, तो भाई आई कैसे निकालोगे, तो सबसे पहले आपको ईएमएफ निकालना पड़ेगा, उसकी वैल्यू क्या है, d phi by d t. अगर ईएमएफ आ गया तो आई क्या बन जाएगा, ईएमएफ बाई रेजिस्टेंस से डिवाइड कर दो, that is the current.
अच्छा, अब ईएमएफ निकालने के लिए क्या चाहिए? फाई। फाई कैसे निकालते हैं हम? B dot D S, that is the formula. अच्छा जी, अब ये रिंग है। अच्छा, मैग्नेटिक फील्ड लाइन कितनी है? बी नॉट, दोनों सेम डायरेक्शन में भाई। रिंग का area vector inward, magnetic field line inward, दोनों सेम डायरेक्शन में। तो सिंपली मैं क्या लिख सकता हूं? मैं लिख सकता हूं बी डी एस कोस जीरो, और हमारे पास मैग्नेटिक फील्ड लाइन कितनी दे रखी है? वो दे रखी है बी नॉट टी स्क्वायर और डी एस, यानी बी नॉट टी स्क्वायर बाहर आ गया, अंदर बच गया डी एस। पूरे रिंग का एरिया क्या होगा हमारे पास? अगर मैं बात करूं तो magnetic flux आया B naught T square pi R, pi R, R क्या है? रेडियस, पाई आर स्क्वायर। तो magnetic flux आ गया B naught pi R square T square. अब हमें निकालना क्या है? ईएमएफ। अब हमें क्या निकालना है? ईएमएफ। तो ईएमएफ हमारे पास क्या है? वो है d phi by D T, यानी टाइम के साथ इसको हम क्या कर देंगे? डिफ्रेंशिएट करेंगे, और हमारे पास फाई क्या है? B naught pi R square T square. तो हमारे पास आ गया ये B naught pi R square two T. ठीक है, तो हमारे पास जो ईएमएफ की वैल्यू आई वो कितनी आई? B naught pi R square, pi R square two T, that is the EMF. EMF आ गया। अब ईएमएफ आ गया तो अब हमें क्या निकालना है? अब हमें क्या निकालना है? करंट निकालना है, इंड्यूस करंट। इंड्यूस करंट का फॉर्मूला क्या है? I, I is equal to EMF by R, और ईएमएफ कितना आया है? Two B naught pi R square T divided by R. अरे ये रहा ना, two B naught pi R square T divided by R, that is the induced current in the circuit. अब ये सॉरी रिंग, इस रिंग के अंदर जो करंट है इंड्यूस हो गया भाई, हमने पता चल गया सारी कहानी से किस डायरेक्शन में करंट इंड्यूस होगा। लेंज लो, magnetic flux किधर इंक्रीज कर रहा है? अंदर की तरफ, यानी मैग्नेटिक फील्ड लाइन की डायरेक्शन क्या है? अंदर। समय के साथ मैग्नेटिक फील्ड लाइन बढ़ रहा है तो magnetic flux इंक्रीज कर रहा है, तो ये चाहेगा कि magnetic flux इसमें इंक्रीज ना हो, तो ये करंट को कैसे फ्लो कराएगा भाई? अगर इस सर्किट में करंट कैसे फ्लो करने लग जाए, क्लॉकवाइज से एंटी क्लॉकवाइज इसमें करंट फ्लो करने लग जाए, इस सर्किट के अंदर जो करंट है वो कैसे फ्लो करने लग जाए अगर एंटी क्लॉकवाइज, क्योंकि इंड्यूस जो ये जो करंट इंड्यूस हुआ है ना वो इसलिए हुआ है क्योंकि वो चाहता नहीं कि magnetic flux इसमें इंक्रीज करे, तो magnetic flux वो इसमें डिक्रीज करना चाहता है। अगर करंट ऐसे फ्लो करेगा तो मैग्नेटिक फील्ड लाइन इधर प्रोड्यूस करेगा, जो इधर पहले बढ़ रही थी अब इस करंट ने इधर प्रोड्यूस करी तो उसको ये घटाने की कोशिश कर रहा है ना, डिक्रीज करने की कोशिश कर रहा है। अरे यार, तो करंट इसमें कैसे आना चाहिए? एंटी क्लॉकवाइज, यानी ये किसकी डायरेक्शन है? करंट की, यानी करंट किस डायरेक्शन में फ्लो करेगा? एंटी क्लॉकवाइज, क्योंकि अंदर की तरफ मैग्नेटिक फील्ड लाइन इंक्रीज कर रही है, बढ़ रही है वो इनवर्ड, तो अगर इसमें करंट ऐसे फ्लो करेगा, राइट हैंड थंब रूल, अरे रिंग के लिए, तो जिस डायरेक्शन में करंट फ्लो कर रहा है उस तरफ उंगली को घुमा दो, अंगूठा क्या देता है, मैग्नेटिक फील्ड लाइन, यानी अंदर मैग्नेटिक फील्ड लाइन बढ़ रही है, यानी पहले 10 थी अब 20 हो गई, तो करंट ऐसे फ्लो करेगा तो कुछ ना कुछ मैग्नेटिक फील्ड लाइन यानी बाहर प्रोड्यूस करेगा, तो घटाने की कोशिश करेगा, डिक्रीज करेगा। ईएमएफ तभी तो प्रोड्यूस होता है क्योंकि वो अपोज करता है उसमें जो चेंज आ रहा है, वो नहीं चाहता कि उसमें कोई बदलाव आए। किसी भी चीज में कोई बदलाव आता है वो अपोज ही करता है ना भाई, अपोज ही करता है। अरे नेता कभी चाहेगा कि उसकी कुर्सी जाए, नेता कभी चाहेगा कि उसका दबदबा छीना जाए? अगर जनता उसके दब, दबदबे को छीनने की कोशिश करेगा तो अपोज करेगा वो, अच्छा जी हमसे पंगा, पर उसे ये नहीं पता हमने उसको चुनकर भेजा है, हमारी वजह से वहां पर है वो, वो भूल जाता है। इसलिए तो कहते हैं एम खा जाता है, वोट मांगने आता है जब हाथ जोड़ता है कि मेरे को जिता दो, आप ही माई बाप हो। जैसे उस कुर्सी पे बैठता है सब भूल जाता है, उस कुर्सी की माया ही ऐसी है, अच्छे अच्छे को बुला देती है भाई। ठीक है, तो नेता सोच समझ कर चुने, जो अच्छा आदमी हो उसको लेके आओ भाई, उसकी जरूरत है देश को अब, है ना। जो भी अच्छा आदमी है आपकी सोसाइटी में है, जो भी, उसको आप चुनो, है ना। चलो आ जाते हैं, तो वही भाई बात है, ठीक है। चलो भाई नेक्स्ट आगे चलते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। तो हमने क्या निकाल लिया, इंड्यूस करंट निकाल लिया। अगला क्वेश्चन आपके सामने ये रहा भाई, find out find out find out induce current, find out find out induce current, find out induce current, find out induce current as a function, as a function, as a function of time t, as a function of, as a function of time t, as a function of time t for, for smaller loop, for, for smaller loop, smaller loop के लिए हमें आपको इंड्यूस करंट निकालना है। स्मॉलर दो लूप दे रखी है, एक ये है और एक ये। इस वाले का रेडियस है स्मॉल ए, इस वाले का रेडियस है स्मॉल बी। अब कमाल की बात यह है कि ये जो बड़ी वाली है ना, इसके अंदर करंट फ्लो कर रहा इस डायरेक्शन, करंट अब कैसे फ्लो कर रहा है इस डायरेक्शन, और जो करंट है इस बड़ी वाली रिंग में वो कितना है, वो है I naught, I naught, I naught T cube by two.
यानी I naught by two T cube. ये आई नोट कुछ कांस्टेंट है, टू भी वैल्यू है, टू कांस्टेंट टर्म है। तो ये कह रहा है कि इंड्यूस जो करंट होगा, ये जो स्मॉलर है, ये भाई साहब दो रिंग है एक तरीके से, समझ लेना ये है ना, थोड़ी टेढ़ी मेढ़ी बन गई है, रिंग है। तो कह रहा है बड़ी वाली का बी है, छोटे वाली का ए है। बड़ी वाली रिंग में करंट फ्लो कर रहा है आई नोट टी की पावर थ्री, टी की पावर थ्री डिवाइडेड बाई टू। और कमाल की बात, जो बी है हमारे पास, जो रेडियस है वो ए के कंपेयर में बहुत बड़ा है, यानी जो बी का रेडियस है वो ए के कंपेयर में बहुत बड़ा है, B is greater than A, A के कंपेयर में बहुत बड़ा है, ठीक है। तो छोटे वाले के अंदर क्या करंट इंड्यूस होगा? होगा तो कितनी वैल्यू होगी, क्या वो टाइम का फंक्शन होगा? तो होगा तो क्या होगा, ये हमारा क्वेश्चन है। छोटे वाले के अंदर क्या करंट इंड्यूस होगा, होगा तो कितना होगा। तो सबसे पहली बात, क्या कोई मैग्नेटिक फील्ड है? बिल्कुल है। करंट कैरिंग वायर क्या प्रोड्यूस करती है? मैग्नेटिक फील्ड। पिछले वाले सेशन में पढ़ाया, अरे यार पढ़ाया था कि नहीं पढ़ाया था? अरे करंट कैरिंग वायर क्या प्रोड्यूस करती है? ये क्या है? ये सर्कल है, जिस सर्कल में करंट क्या प्रोड्यूस कर रहा है? करंट है आई। तो सेंटर पर जो मैग्नेटिक फील्ड लिखते थे वो कितनी थी होती थी बताओ जरा? म्यू नॉट जो करंट है वो आई डिवाइडेड बाय जो रेडियस है, रेडियस क्या है? आर, तो टू आर. किस डायरेक्शन में होंगे? राइट हैंड थंब रूल से सिखाया था, तो राइट हैंड थंब रूल से हम डायरेक्शन लिखेंगे। अरे अपना राइट हैंड लो, करंट की डायरेक्शन में उंगली को घुमाओ, घुमा दिया, अंगूठा किधर गया? अंदर, तो डायरेक्शन क्या आई? इनवर्ड। अरे भाई ये फॉर्मूला लिखवाया था, किसी भी आर्क के लिए एक फॉर्मूला लिखवाया था, कोई भी आर्क हो, नहीं देखा तो देख लेना, पढ़ लेना भाई कैसे लिखते हैं किसी भी आर्क के लिए, ठीक है। तो ये वही बात होगी, ये रिंग, ये क्या है, एक तरीके से सर्कल ही है, रिंग ही तो है ये, ये भी तो रिंग है। अब इस रिंग में करंट भी है, करंट है तो सेंटर पर क्या प्रोड्यूस करेगा? मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस करेगा। और सेंटर पर जो मैग्नेटिक फील्ड होगा, भाई हमें फ्लक्स निकालना है किस वाले के लिए? स्मॉलर रीजन, सॉरी करंट निकालना है, इंड्यूस इंड्यूस करंट निकालना है स्मॉलर वाले रीजन के लिए, ठीक है। अच्छा जी, अब मैं कहां पर था, मैं क्या कह रहा था भाई, बड़े वाली रिंग में करंट है, अगर बड़ी वाली रिंग में करंट फ्लो कर रहा है तो फ्लोइंग करंट इस रिंग के सेंटर पर क्या प्रोड्यूस करेगा? मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस करेगा। भाई इसमें ना तो तुम रोक सकते हो ना मैं रोक सकता हूं, भाई वो तो करेगा, करेगा तो करेगा, क्या कर सकते हैं। अब मैग्नेटिक फील्ड सेंटर पर कितनी होगी? अभी अभी फॉर्मूला लिखा है महाराज, mu naught I upon two R, अभी अभी लिखा है। तो भाई साहब तो मैग्नेटिक फील्ड कितनी हो जाएगी यहां पर? Mu naught I upon two R, R radius क्या है? बी, टू बी। आई की वैल्यू क्या है? आई नोट, यानी यहां पर आया म्यू नोट टी की पावर थ्री Mu naught mu naught I naught T की पावर थ्री, ठीक है, म्यू नोट, अब आई नोट टी की power three two B into में टू, तो ये बन गया mu naught I naught T की power three by four B. ये मैग्नेटिक फील्ड है। अब मैंने क्या कहा, जो बी है वो बहुत बड़ा है एक के कंपेयर में, तो यानी ये जो बिगर जो रिंग है ये बहुत बड़ी है, यानी बहुत बड़ी है, तो ये सर्कल ए जो सर्कल है बी के कंपेयर में बहुत छोटा है ना, अरे यार ये तो छोटा सा है, तो इसका मतलब इस पूरे रीजन में जो मैग्नेटिक फील्ड लाइन होगी वो क्या होगी, कांस्टेंट होगी, यानी इस पूरे रीजन में आपको कांस्टेंट मैग्नेटिक फील्ड लाइन देखने को मिलेगी। और किस डायरेक्शन में होगी भाई, right hand thumb rule, current के डायरेक्शन में उंगली को घुमा दो, अंगूठा किधर गया अंदर, यानी इनवर्ड, इनवर्ड ही बनाई है, यानी किस डायरेक्शन में मैग्नेटिक फील्ड लाइन है इस पूरे रीजन में, इनवर्ड। और वो मैग्नेटिक फील्ड लाइन कितनी है, वो ये रही, मैं लिख देता हूं mu naught I naught T की पावर थ्री, और ये आया फोर बी, और डायरेक्शन क्या है इसमें, इनवर्ड। आपको निकालना क्या है, इस छोटी वाली रिंग में कितना करंट इंड्यूज हुआ है वो निकालना है। अगर करंट इंड्यूज निकालना है तो आपको क्या निकालना पड़ेगा, सबसे पहले ईएमएफ निकालना पड़ेगा। ईएमएफ का फॉर्मूला क्या होता है, D phi by D T. अगर एक बार ईएमएफ पता चल गया तो फिर आप क्या निकाल सकते हैं, आप मेरे प्यारे बच्चों करंट निकाल सकते हैं। तो करंट का फॉर्मूला क्या होता है, I is equal to EMF by R, और आर क्या है, रेडियस। इस रिंग का रेडियस रेजिस्टेंस, आर क्या है, सॉरी रेजिस्टेंस, तो इस रिंग का रेजिस्टेंस कितना दे रखा है, स्मॉल are में गिवन, गिवन है तो भाई आ जाएगा या ले। अच्छा, अब ईएमएफ निकालने के लिए सबसे पहले फाई निकालना पड़ेगा। फाई क्या होता है, बी डॉट डी एस, यही निकाल रहे हैं कई देर से भाई, कहीं निकाल रहे हैं। अगर फाई आ गया तो ईएमएफ आया, ईएमएफ आ गया तो करंट आ गया, पूरी एक, एक तरीका है। तो सबसे पहले छोटी वाली रिंग के लिए निकालना है ना, तो छोटी वाली के लिए क्या निकालो, अरे भाई साहब फ्लक्स निकालो, यानी R is equal to small a जिसका रेडियस है उसके लिए हम फ्लक्स निकाल रहे हैं, तो B डॉट डी एस। और मैग्नेटिक फील्ड लाइन और एरिया वेक्टर दोनों सेम डायरेक्शन में, भाई मैग्नेटिक फील्ड लाइन अंदर, इस रिंग का एरिया की डायरेक्शन वो भी अंदर, दोनों सेम डायरेक्शन में है, तो इसका मतलब है B D S cos zero, तो हम क्या ले लेंगे, B D S, B D S. तो phi R is equal to small a, तो हमारे पास क्या बन गया, magnetic field, magnetic field line हमारे पास क्या दे रखी है, वो दे रखी है mu naught I naught T की पावर थ्री फोर बी।
Mu naught I naught T की power three four B into में डी एस, एरिया छोटा सा एरिया, तो mu naught I naught T की पावर थ्री बाहर आ गया इंटू में फोर बी। अब एरिया, एरिया क्या है डी एस, तो हमारे पास जो फ्लक्स आया छोटे वाले रिंग के लिए वो क्या आया, वो आया mu naught I naught T की पावर थ्री फोर बी इंटू में पाई ए स्क्वायर। भाई इसका पूरा एरिया छोटे वाले का पाई ए स्क्वायर, तो ये हमारे पास फ्लक्स आ गया। फ्लक्स आ गया तो क्या आ गया, ईएमएफ। तो ईएमएफ कितना है भाई, ईएमएफ होता है d phi by d t, magnitude की बात कर रहे हैं, तो ईएमएफ निकाल दी टाइम के साथ, इसको क्या कर दो डेरिवेटिव, यानी mu naught I naught divided by four B into में पाई ए स्क्वायर, और टाइम के साथ इसको डिफरेंशिएशन करेंगे तो ये mu naught I naught four B आ गया पाई ए स्क्वायर, यानी थ्री टी स्क्वायर। तो ईएमएफ कितना आया मेरे पास, थ्री थ्री पाई थ्री, ये थ्री लिख दिया, पाई लिख दिया, ठीक है, three pi mu naught I naught A square T square upon four B, ठीक है। कितनी है टर्म, एक दो तीन चार पाँच छः, एक दो तीन चार पाँच छः, देख लो कोई गलती रह ना गई गलती से, कई बार रह जाती है, ध्यान नहीं रहता ना। Three pi, three pi mu naught I naught, three pi mu naught I naught A square T square four B, ये आ गया ईएमएफ। ईएमएफ आ गया तो क्या आ जाएगा, करंट। ये लो भाई, इंड्यूस करंट कितना होता है, ईएमएफ बाई आर, ये लो, तो three three pi mu naught I naught, three pi mu naught I naught, three pi mu naught I naught small a square T square divided by four B divided by R. R क्या है, रेजिस्टेंस, और ये क्या हो गया, इंड्यूस करंट, यानी छोटी वाली के अंदर रिंग के अंदर ये करंट प्रोड्यूस हुआ है, किस डायरेक्शन में होगा। अब देखो टाइम के साथ तो मैग्नेटिक फील्ड लाइन की जो स्ट्रेंथ है इनवर्ड वो बढ़ेगी, मैग्नेटिक फील्ड बढ़ेगी तो इस स्मॉलर रिंग का magnetic flux इंक्रीज करेगा, लेकिन ये रिंग चाहती नहीं कि इसका फ्लक्स इंक्रीज करे, तो वो फ्लक्स डिक्रीज करने के लिए क्या करेगा भाई, मैग्नेटिक फील्ड लाइन अंदर बढ़ रही है ना, तो ये रिंग इस प्रकार से करंट प्रोड्यूस करेगा ताकि मैग्नेटिक फील्ड लाइन वो बाहर प्रोड्यूस करने लग जाए। भाई अंदर है, मैग्नेटिक फील्ड लाइन अंदर बढ़ रही है, अगर ये बाहर प्रोड्यूस करेगा तभी तो डिक्रीज करेगा, वही खेल यहां पर होगा। तो यानी इसको करंट को किस डायरेक्शन में फ्लो करना चाहिए, क्लॉकवाइज के एंटी क्लॉकवाइज? Anti clockwise. अगर करंट इसमें एंटी क्लॉकवाइज चलेगा तभी तो, अब देखो मैग्नेटिक फील्ड लाइन टाइम के साथ अंदर बढ़ रही है तो करंट कैसे है, एंटी क्लॉकवाइज, तो वो मैग्नेटिक फील्ड लाइन किधर प्रोड्यूस करेगा, बाहर।
कर, अरे मैग्नेटिक फील्ड लाइन अंदर बढ़ रही है, करंट ने बाहर प्रोड्यूस करी, तो ये कैंसिल करेगा ना, दोनों अपोजिट है, क्योंकि डिक्रीज करना चाहता है, ये नहीं चाहता इसमें कोई बदलाव आए, इसमें कोई बदलाव आए ये नहीं चाहता, इसलिए इसके अंदर ईएमएफ प्रोड्यूस होता है, इसलिए इसके अंदर करंट प्रोड्यूस होता है। चलो भाई आगे करते हैं, आगे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट देखो वैरायटी ऑफ क्वेश्चन टच करा दिया भाई, ठीक है ना। हाँ नेक्स्ट क्वेश्चन, ये मेरे पास क्या है, ये मेरे पास क्या है, ये मेरे पास एक रेक्टेंगल है जिसकी साइड, चलो एक स्क्वायर है, स्क्वायर मान लेते हैं, जिसकी साइड ये भी भी और ये भी भी स्क्वायर है। अच्छा जी, अब यहां पर एक इनफाइनाइट वायर, कैसी वायर है, इनफाइनाइट वायर है जिसमें करंट कितना है, आई, आई कितना फ्लो कर रहा है भाई साहब, आई नोट टी स्क्वायर, इतना इसमें करंट फ्लो कर रहा है, ठीक है भाई। ये दूरी कितनी दे रखी है, दूरी दे रखी है ए। तो क्वेश्चन वही है आपके साथ, जो ये आपको एक रेक्टेंगल स्क्वायर दिखाई दे रही है, क्या इसमें करंट इंड्यूस होगा, अगर होगा तो कितने अमाउंट का होगा, वो आपको बताना है। तो क्वेश्चन में लिख देता हूं, find out, find out, find out value of, find out value of induced current, find out value of induced, induced current as a, as a function, as a function of, as a function of time t, ठीक है, as a function of time t for, for square, square के लिए आपको इंड्यूस्ड करंट की वैल्यू निकालनी है। Find out value of induced current, ठीक है, find out value of induced current inside square as a function of time t, ऐसे इसको लिख देना है ना, स्क्वायर के लिए हम निकाल रहे हैं ना, ठीक है, यहां पर लिख लो किसके लिए निकाल रहे हैं, स्क्वायर के अंदर, ठीक है। बताओ जरा, होगा तो कितना होगा या होगा ही नहीं, ठीक है, शाबाश। अरे भाई स्क्वायर के अंदर क्या निकालना है, इंड्यूस्ड करंट निकालना है, सिंपल सी बात है भाई। अरे यार मेरे को एक बात बताओ, इनफाइनाइट वायर है, कैसी वायर है ये, इनफाइनाइट वायर है। अब इनफाइनाइट वायर क्या करंट प्रोड्यूस करती है? जी बिल्कुल करती है। अच्छा कितना करती है, अब मैं बात करूं जरा किसके बारे में, इनफाइनाइट करंट के बारे में। एक वायर है जिसमें करंट है इनफाइनाइट, ये कोई पॉइंट ए है और ये दूरी है आर, तो ए पॉइंट पर जो मैग्नेटिक फील्ड होती है वो क्या थी, mu naught I upon two pi, two pi R. Formula याद रखना, अरे फॉर्मूला क्या था, mu naught I upon four pi d sine of theta one plus sine of theta two. कैसा भी वायर सेगमेंट हो, स्ट्रेट वायर कैसी भी हो, वही लगाते थे। और फाइनाइट इनफाइनाइट वायर के लिए फिर मैग्नेटिक फील्ड हमने निकाली भी थी, सेमी इनफाइनाइट वायर के लिए भी निकाली थी, तो भाई वो जब इनफाइनाइट वायर के लिए निकाली तो वैल्यू क्या आई थी, mu naught I upon two pi R. यानी इनफाइनाइट वायर में करंट आई प्रोड्यूस कर रहा है तो ए पॉइंट पर जो मैग्नेटिक फील्ड होगी वो mu naught I upon two pi R. किस डायरेक्शन में होगी, राइट हैंड थंब रूल लगाया था, अपना अंगूठा लो करंट के डायरेक्शन में रख दो, राइट हैंड थंब रूल फिर से रिवाइज करा रहा हूँ, करंट के डायरेक्शन में रख दिया, जिस पॉइंट पर मैग्नेटिक फील्ड लाइन निकालनी उधर उंगलियां फैला दो, वहां से 90 डिग्री रोटेट कर दो इनवर्ड। <clears throat> यहां पर ए पॉइंट पर जो डायरेक्शन आई है वो क्या आई है, इनवर्ड आई है। सिंपल सा है, अरे भाई सिंपल सा। अब मेरे को एक बात बताओ, इस पूरे रीजन में ये वायर जब करंट प्रोड्यूस करेगी क्या सेम करेगी? भाई देखो जरा, जैसे जैसे इस वायर से मैं दूर जाऊंगा तो मैग्नेटिक फील्ड लाइन क्या है, वीक हो रही है, क्योंकि किसके इनवर्सली प्रोपोर्शनल है, आर के। जैसे जैसे आर की वैल्यू बढ़ेगी, यानी वायर से जैसे दूर जाऊंगा तो मैग्नेटिक फील्ड की स्ट्रेंथ डिक्रीज करेगी। यानी ये जो रीजन है इस रीजन में मैग्नेटिक फील्ड लाइन कांस्टेंट नहीं है, कांस्टेंट नहीं है ना, तो हम डायरेक्ट नहीं निकाल सकते फ्लक्स। तो मैंने एक छोटा सा रीजन माना, मैंने क्या किया, मैंने एक छोटा सा रीजन ये ले लिया भाई, ये ले लो भाई, ये ले लो, ये छोटा सा रीजन, ये छोटा सा रीजन कितनी दूरी पर है, ये x दूरी पर है। इसकी विड्थ क्या ली, ये छोटी सी ली dx, और इसकी लेंथ क्या है, ये भाई एक छोटी सी रेक्टेंगल बनी है ना, उसकी length b, b into D x मोटाई इसकी। अब इस रीजन के अंदर मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन क्या होगी भाई, मैग्नेटिक फील्ड यानी करंट किधर जा रहा है, ऊपर, जिस पॉइंट पे निकालना उधर उंगली, वहां से 90 डिग्री यानी इनवर्ड, यानी इस पूरे रीजन में मैग्नेटिक फील्ड की जो डायरेक्शन है वो है इनवर्ड। ये लो भाई, दिख नहीं रहा, येलो पिंक पर नहीं दिख रहा, तो हम डार्क कलर यूज कर लेंगे भाई। लो दिखेगा, इस बार दिखेगा। अब कहोगे सर ये ब्लू बिल्कुल दिख रहा है, ब्लू भी नहीं दिख रहा है इस पे, तो तो इस पे कौन सा कलर दिख सकता है, इस पर इस पर हम कौन सा ले ले, ग्रीन दिखेगा, ग्रीन दिख जाएगा, हाँ ग्रीन उभर कर आ रहा है, ग्रीन उभर कर आ रहा है, इनवर्ड डायरेक्शन, हाँ यही तो होगी है ना। तो भाई इस रीजन के अंदर मैग्नेटिक फील्ड बता दो, और इस रीजन में यानी हमको पूरे को क्या निकालना है, फ्लक्स निकालना है ना। तो सबसे कमाल की बात, इस रीजन में मैग्नेटिक फील्ड कितनी होगी, फॉर्मूला क्या है, म्यू नॉट करंट कितना फ्लो कर रहा है, आई, अरे ये रहा I two pi r, r जो दूरी है, तो म्यू नोट आ जाओ भाई, mu naught I upon two pi x, direction किधर, इनवर्ड। ये छोटा सा एरिया जो स्ट्रिप मानी इसकी डायरेक्शन भी किधर, इनवर्ड। तो यानी जो मैग्नेटिक फील्ड आई है हमारे पास वो कितनी आई, वो आई mu naught, mu naught I की वैल्यू क्या है, ये है आई नोट टी स्क्वायर, ठीक है, टू पाई एक्स। अब हमें फ्लक्स निकालना है इस छोटे से रीजन के लिए, इस छोटे से रीजन के लिए फ्लक्स बताओ कितना होगा। फ्लक्स कैसे निकलते हैं, d phi is equal to magnetic field into में एरिया। मैग्नेटिक फील्ड कितना है बी, एरिया क्या होगा इसका डी ए, है ना, दोनों सेम डायरेक्शन में है, तो क्या लिख दूंगा B into D A cos zero. तो हमारे पास डी फाई की वैल्यू क्या बन गई, ये बन गई बी डी ए। अब पूरे के लिए निकालना है तो आपको इंटीग्रेशन करना पड़ेगा ना भाई, कंप्लीट फ्लक्स निकालना है तो आपको क्या करना पड़ेगा, इंटीग्रेशन। तो इंटीग्रेशन कर देंगे तो फाई इज इक्वल टू ये बन गया B D A area. Magnetic field हमारे पास कितनी है, वो रही mu naught I naught T square two pi x. Area कितना है इसका, बी इंटू डी एक्स। अब फ्लक्स इस पूरे रीजन में निकालना है तो ये रीजन कहां से स्टार्ट हो रहा है, ए से, और कहां तक जा रहा है, यहां तक, यानी ये टोटल लेंथ कितनी बन गई, ए प्लस बी। तो ए से ए प्लस बी इंटीग्रेशन कहां से करेंगे, ए से ए प्लस बी, क्योंकि इस रीजन के लिए फ्लक्स निकालना है। तो फ्लक्स हमारे पास यहां से क्या आया, flux is equal to mu naught I naught T square बाहर, mu naught I naught T square बाहर, टू पाई बी बाहर, टू पाई बी बाहर, ये कांस्टेंट है, अंदर क्या बच गया, d x divided by x. अंदर हमारे पास क्या है, d x divided by x, A से ए प्लस बी, ये ए से ये ए प्लस बी, इंटीग्रेशन करेंगे तो फ्लक्स आएगा, वो आएगा mu naught I naught T square divided by two pi, और जब इसका इंटीग्रेशन करेंगे एल एन एक्स, ये ए से ए प्लस बी, और हमारे पास जो फ्लक्स निकालेंगे वो आ जाएगा mu naught I naught T square divided by two pi, और ये आ गया L N A plus B minus L N A. तो हमारे पास फ्लक्स की value I mu naught I naught T square divided by two pi, और ये आ गई L N A plus B divided by A. ओहो, एक और टर्म भूल गए, देखो जरा बी कहीं था, ये रहा बी, ये बी भूल रहे थे ना, बी, तो यहां पर एक बी बी है, यहां पर एक बी बी है, ठीक है, बी बी ये आ गया, तो फ्लक्स आ गया, फ्लक्स आ गया तो ईएमएफ आ जाएगा। ईएमएफ कितना है भाई साहब, d phi by d t, time के साथ इसको डेरिवेटिव कर दो, तो ये आ गया mu naught I naught B T T, time के साथ डेरिवेटिव करना है ना, हाँ तो म्यू नॉट आई नॉट, ठीक है, two B two T divided by two pi, और ये क्या है L N A plus B और ये ए, ठीक है, mu naught I naught B two T, हाँ कर दिया, दो से दो कट गया, ये आ गया mu naught I naught B T by pi और ये एल एन और ये आ गया A plus B by A और ये क्या है ई एम एफ, और हमारे पास करंट क्या आ जाएगा E M F by R, resistance से डिवाइड कर दो तो ये बन गया mu naught I naught B T by pi R और ये एल एन और ये A plus B divided by A. Simple सा है ये हमारे पास, क्या है, सिंपल सा था क्वेश्चन, ठीक है। कैसा क्वेश्चन है ये हमारे पास है, सिंपल से क्वेश्चन है। अब हम आगे बात करते हैं Motional EMF के बारे में चर्चा करेंगे, उस पर कुछ क्वेश्चन करते हैं। Motional EMF के बारे में चर्चा करते हैं। मोशनल Motional EMF किसके बारे में चर्चा कर रहे हैं मेरे प्यारे बच्चों? Motional EMF के बारे में चर्चा कर रहे हैं। तो यहां पर हमें जो ईएमएफ देखने को मिलेगा वो मिलेगा V cross B dot L. V cross B dot L, इस फॉर्मूले से हम क्या निकाल सकते हैं? ईएमएफ निकाल सकते हैं। यानी जब हमने जब हमने जब हमने एक रोड को एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड के अंदर रख दिया, जिस प्रकार से इस रोड को एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड के अंदर रखा है, इसके अंदर क्या है? वेलोसिटी है। इसके अंदर क्या है? वेलोसिटी। इस रोड की लेंथ क्या है? एल है। तो इस रोड के अंदर ईएमएफ प्रोड्यूस हो जाएगा। अगर इस रोड के अंदर ईएमएफ प्रोड्यूस होगा तो इस रोड में क्या फ्लो करेगा? करंट प्रोड्यूस फ्लो करेगा। सिंपल सी बात है भाई, करंट फ्लो करेगा। अच्छा, अब जो ये रोड है ना, इस रोड के अंदर जो ईएमएफ प्रोड्यूस होगा तो एक रोड के एक पॉइंट पर पॉजिटिव चार्ज आएगा, रोड के एक पॉइंट पर नेगेटिव चार्ज आएगा, तभी तो ईएमएफ प्रोड्यूस होगा और तभी करंट फ्लो करेगा। एक हायर पोटेंशियल बनेगा, एक लोअर पोटेंशियल, यानी रोड के दो एंड के दो एंड में पोटेंशियल डिफरेंस क्रिएट होगा एक तरीके से, तभी तो करंट होगा जो इसमें आएगा। समझ में आई बात? अब किस पॉइंट पर हायर होगा, किस पॉइंट पर लोअर होगा, वो हम कैसे बताएंगे? We cross B जो है वो आपको वही बताएगा कि किधर हायर होगा किधर लोअर होगा। We cross B की जो डायरेक्शन होगी वही आपको बताएगी कि किधर हायर पोटेंशियल मिलेगा किधर लोअर पोटेंशियल मिलेगा। एग्जाम्पल के तौर पे देखिएगा, वेलोसिटी किधर है, डॉट क्रॉस प्रोडक्ट है, पहले velocity right hand right hand उठा लिया तो वेलोसिटी की डायरेक्शन में हमने हाथ को रखा और बी की तरफ हमने उंगली को घुमा दिया, अंगूठा किधर गया? ऊपर। जिस जो डायरेक्शन ये आया है अंगूठा, यानी उधर कैसा पोटेंशियल आएगा, उस पॉइंट पर हायर आएगा। उस पॉइंट पर कैसा पोटेंशियल आएगा मेरे प्यारे बच्चों? उस पॉइंट पर हायर आएगा और उसके अपोजिट कैसा आएगा? नेगेटिव। यानी इस एंड को ए बोला, इस एंड को बी बोला, तो ए पॉइंट पर हायर पोटेंशियल है, बी पॉइंट पर कैसा है? लोअर पोटेंशियल है।
इस प्रकार से प्रोड्यूस होगा। और जो ईएमएफ इस रोड के दो एंड पॉइंट के बीच में जो नेट ईएमएफ प्रोड्यूस हुआ है वो कितना है, V cross B dot L. इस फॉर्मूले से हम निकाल सकते हैं। तो सिंपल सा एक एग्जांपल करते हैं और कैलकुलेट करना जानते हैं Motional EMF हम कैसे निकाल। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने ये रहा। अच्छा जी, मेरे पास क्या है, मेरे पास क्या है, मेरे पास है इनफाइनाइट वायर। क्या है मेरे पास, इनफाइनाइट वायर। और यहां पर एक रोड रखी हुई जिसकी लेंथ क्या है, एल। एल ले लो या बी ले लो, एल है। चलो कितनी दूरी पर ये है, ये रोड, ये छोटी सी रोड जो रखी हुई है कितनी दूरी पर रखी हुई है, ए दूरी पर रखी हुई है। और इसके अंदर जो करंट फ्लो कर रहा है वो कितना है, आई, आई करंट फ्लो कर रहा है। तो मेरे को बताओ इस रोड के अबाउट क्या कोई ईएमएफ प्रोड्यूस होगा, होगा कि नहीं होगा? होगा तो कितना होगा? इस रोड के अबाउट आपको ईएमएफ बताना है कि इस रोड के अबाउट ईएमएफ क्या होगा, यानी find out find out find out find out net, find out value of, find out value of. अब देखो ये जो रोड है ना, ये रोड जा रही है इधर we velocity से, वेलोसिटी देना बहुत जरूरी है, बिना वेलोसिटी से कोई काम बनेगा ही नहीं, ठीक है। Find out value of net, net EMF, EMF produce या induce, net EMF, net EMF induce, induce in the road, in the road A B. कौन सी रोड में, ए बी रोड के अंदर। ये पॉइंट ए है और ये पॉइंट बी है। तो कह रहा है कि नेट ईएमएफ कितना प्रोड्यूस होगा इस रोड के अंदर। रोड है, एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड में रखी है, रखी है तो भाई मेरे को एक बात बताओ, अगर ये आगे भी चलेगी, बिल्कुल चलेगी, तो ईएमएफ कितना प्रोड्यूस, आपको क्या निकालना है, इसका ईएमएफ निकालना है कि कितना ईएमएफ इसके अंदर प्रोड्यूस होगा। ईएमएफ का फॉर्मूला क्या है? अरे भाई ईएमएफ निकाल लेते हैं, चलो ईएमएफ का फॉर्मूला क्या है, चलो शाबाश। तो ईएमएफ का फॉर्मूला है क्या? ईएमएफ का फॉर्मूला है V cross B dot L. L क्या है हमारे पास? Displacement vector. अब V, अब इस वायर, ये वायर तो मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस करेगा, यानी इस रीजन में क्या होगी? मैग्नेटिक फील्ड होगी। जब वायर ये यहां पर है तो इसमें अब ईएमएफ जो प्रोड्यूस होगा वो कितना होगा? अरे यार वेलोसिटी v इधर, और इस वायर की वजह से मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन क्या होगी? इनवर्ड। अरे भाई इनफाइनाइट वायर है ना, तो करंट की डायरेक्शन में अंगूठे को रखो, जिस पॉइंट पे निकालना उधर उंगली ले जाओ और 90 डिग्री घुमा दो, यानी इनवर्ड होगी। और इस पॉइंट पर जो मैग्नेटिक फील्ड होगी, यहां पर जो मैग्नेटिक फील्ड होगी वो होगी mu naught I upon two pi A, इतनी मैग्नेटिक फील्ड है। मैग्नेटिक फील्ड अंदर, वेलोसिटी अंदर, इधर, दोनों के बीच में एंगल क्या है 90 डिग्री। तो यहां पर जब हम रखेंगे तो हमारे पास क्या बनेगा, ये वीबी साइन 90, ठीक है। अब वीबी की डायरेक्शन क्या है, देखो वी किधर है इधर, और बी किधर है अंदर, अंगूठा किधर गया ऊपर, यानी ये किसकी डायरेक्शन है, ये वी क्रॉस बी की डायरेक्शन है। और एल भी किधर ले रहा हूं इधर, यानी दोनों के दोनों क्या है सेम डायरेक्शन में है। तो क्या लिख दूंगा VB sine 90 L cos 0, dot है, तो हम क्या बोलेंगे ये वीबी एल, एल क्या है लेंथ, और वेलोसिटी क्या है वी, और मैग्नेटिक फील्ड कितनी है ये ए है। तो हम यहां पर क्या लिखेंगे, हम लिखेंगे mu naught I upon two pi A V L, mu naught I mu naught I upon two pi A V L, that is the EMF, जो ये ईएमएफ प्रोड्यूस हुआ है। यानी जब ये वायर इधर है, अब आगे जाएगी तो भाई और चेंज होगा, मैग्नेटिक फील्ड चेंज होगी तो ईएमएफ भी चेंज होगा, सिंपल सी बात है ना भाई। हमने तो इसे इसी पॉइंट पर लिखा है ना, ठीक है। चलो भाई हमने ये ईएमएफ लिख दिया जो इस रोड के अंदर आया। अब हायर पोटेंशियल को किधर होगा, बी पॉइंट होगा कि ए पॉइंट होगा, वो कौन बताएगा, बी क्रॉस बी। देखो भाई पहला वेक्टर राइट हैंड उठाओ, पहले वेक्टर की तरफ उंगली को रखो, बी की तरफ घुमा दो, ऊपर गया, यानी हायर पोटेंशियल कौन सा है बी पॉइंट, यानी लोअर पोटेंशियल क्या है ए पॉइंट। तो यहां पर जो ईएमएफ आया हुआ है VB minus V A is equal to mu naught I upon two pi A V L. इसका मतलब जो ईएमएफ प्रोड्यूस हुआ है वो ये हायर ये लोअर ऐसे हुआ। चलो भाई अब इस लाइन इसको हमने ऐसे खड़ा किया था, अब इसको थोड़ा लेटा दे, इसको हम थोड़ा लेटा दे, चलो भाई लेटा देते हैं। Next question, next question, find out find out find out net EMF, find out net EMF induced, find out net EMF induced in the road, in the road AB, AB road के अंदर आपको नेट ईएमएफ जो इंड्यूस हुआ है वो बताना है। यानी ये एक तरीके से इनफाइनाइट रोड है, कैसी है इनफाइनाइट है, और हमारे पास एक रोड कैसी है ऐसे है, एक रोड कैसी है ऐसे है। अच्छा जी अब मेरे को एक बात बताओ, इस रोड को वेलोसिटी हमने किधर दी, इधर दी, इसी डायरेक्शन में हमने इसको क्या दे दी, वेलोसिटी दे दी। अच्छा अब इसके अंदर ये जो रोड ए बी है इसके अंदर जो ईएमएफ प्रोड्यूस होगा वो कितना होगा, और इस वायर में क्या है करंट I है, आपको बतानी है भाई ईएमएफ इस रोड में कितना होगा।
ईएमएफ इस रोड के अंदर कितना होगा? जरा करें, जरा सोल्व, जरा सोल्व करें, देखो जरा सॉल्यूशन। ईएमएफ निकाल रहे हैं, ईएमएफ निकालेंगे तो मेरे पास फॉर्मूला क्या है, V cross B dot L। इस पॉइंट पर मैग्नेटिक फील्ड अलग अलग पॉइंट पर क्या है, अलग अलग। अरे भाई वेरी कर रही है ना, अरे कर रही है कि नहीं कर रही? बिल्कुल वेरी कर रही है। मैंने एक छोटा सा टुकड़ा मान लिया भाई, समझना, मैंने एक छोटा सा ये टुकड़ा माना, और ये कितनी दूरी पर है, ये हमारे पास x दूरी पर है, और ये कितनी दूरी पर था, ये a, और लेंथ कितनी है इसकी, L मान ली इस रोड की लेंथ x दूरी पर, और ये जो छोटा टुकड़ा माना उसकी विड्थ कितनी है, dx, इतनी है ना। V cross B की डायरेक्शन क्या, क्या आएगी, इस वायर की वजह से इस रीजन में जो मैग्नेटिक फील्ड होगी वो कितनी होगी भाई, वो तो इनवर्ड होगी, और वो कितनी होगी, B is equal to mu naught I upon two pi x, इतनी मैग्नेटिक फील्ड है। V cross B, V cross B की डायरेक्शन क्या है, V किधर है, V इधर है, और V इधर है, दूसरा क्या है, मैग्नेटिक फील्ड किधर है इस पॉइंट पे, अंदर, तो V cross B इधर आया, यानी V cross B की डायरेक्शन क्या आई, ऊपर की तरफ, यानी ये जो डायरेक्शन आई है मेरे पास, ये क्या आई है निकलकर, ये आई है V cross B, और ये किसके बराबर आई है, ये जो हमने कैलकुलेट किया ये आई है VB sin 90, और जब इसकी वैल्यू को निकाला तो हमने हमारे पास वैल्यू कितनी आई, वो आई mu naught I upon two pi x into में v। ये अब L की डायरेक्शन क्या होगी, L की डायरेक्शन तो ये होगी। अरे भाई L vector क्या है, इनिशियल और फाइनल, यानी इन दोनों के बीच में ना, तो ये डायरेक्शन किसकी है भाई, L vector की, V cross B dot L है, तो इन दोनों के बीच में एंगल क्या है, 90 डिग्री। कितना नेट ईएमएफ प्रोड्यूस होगा, जीरो, कोस 90 बन गया ना। अरे भाई V cross B की वैल्यू कितनी आई, इतनी आई, और ये किधर है, ऊपर। L क्या है, डिस्प्लेसमेंट वेक्टर, उसकी डायरेक्शन क्या है, इधर। भाई V cross B ऊपर, L इधर, दोनों के बीच में एंगल क्या है, 90, डॉट प्रोडक्ट है, कोस 90, कोस 90 जीरो। तो यानी इस वायर के अंदर कोई ईएमएफ प्रोड्यूस होगा ही नहीं। कितना ईएमएफ आया, जीरो आया। अरे कितना आया, जीरो आया। चलो अब इस क्वेश्चन को थोड़ा और कर लेते हैं, इस क्वेश्चन को थोड़ा सा और देख लेते हैं। नेक्स्ट एग्जाम्पल, ठीक है, ये वायर कैसी वायर है, इनफाइनाइट वायर है भाई। इस इनफाइनाइट वायर में करंट है आई, और यहां पर मैंने क्या रख दिया, एक स्क्वायर रख दिया जिसकी साइड है बी, ये साइड बी, ये बी साइड बी, और ये जो स्क्वायर है ये we velocity से जा रही है इधर, तो इस स्क्वायर के अंदर नेट ईएमएफ कितना प्रोड्यूस होगा वो आपको बताना है। Find out net EMF produce in the in the square, ठीक है। और ये साइड कितनी दे रखी है, ये हमें ए दे रखी है। क्वेश्चन क्या है, find out find out find out net EMF, net EMF induce induce in the in the square. Square के अंदर जो नेट ईएमएफ प्रोड्यूस हुआ है वो कितना हुआ है वो आपको बताना है। Find out net EMF induce in the square, इस स्क्वायर के अंदर नेट ईएमएफ कितना प्रोड्यूस हुआ है। भाई मेरे को एक बात बताओ, इस वायर के अंदर अभी अभी एग्जाम्पल किया था कि ये इनफाइनाइट वायर है और एक वायर को हमने ऐसे लेटाया है, ठीक है, एक वायर को हमने ऐसे लेटाया और वो कितनी वेलोसिटी से जा रहा है वो वायर, वो वायर हमारे पास we velocity से जा रहा है, यानी ये we velocity से जा रहा है और ये दूरी हमने मान लो ए और ये लेंथ कितनी है मान लो बी, तो इसके अंदर जो ईएमएफ प्रोड्यूस होगा वो तो जीरो होगा, अभी अभी निकाला है, अभी अभी निकाला है। लेकिन जो वायर ऐसे हो वर्टिकल, मतलब जो जिस इनफाइनाइट वायर में जो करंट फ्लो कर रहा है उसके पैरेलल है, उसके अंदर ईएमएफ कितना प्रोड्यूस हुआ है, mu naught I V L two pi A, इतना हुआ है। तो भाई ये बात तो इसमें ये दोनों दोनों लगा दूं, अगर दोनों लगाऊं ये तो इसके ऐसे लेटा हुआ है तो इसमें ईएमएफ क्या होगा, इस वाली में रोड में तो जीरो और इस वाली रोड में भी ईएमएफ क्या होगा वो भी जीरो, लेकिन इस वाली रोड में ईएमएफ क्या होगा, ये हायर ये लोअर। अभी अभी कैलकुलेट किया है किसके बराबर आएगा भाई साहब, यानी जो ईएमएफ यहां पर जो आएगा वो किसके बराबर आएगा, वो ईएमएफ वन लिख देते हैं, वो किसके बराबर आएगा, वो आया mu naught I upon two pi, ये दूरी क्या है A, two pi A V side यानी इसकी लेंथ, लेंथ क्या है बी। इस वाली वायर में भी ईएमएफ आएगा, अरे भाई अब इसको भूल जाओ केवल यही है, तो इसमें कितना आएगा, ये हायर ये लोअर, तो यहां पर जो नो जो ईएमएफ मिलेगा हमको, यहां पर जो ईएमएफ मिलेगा हमको इस वाली रोड के अंदर वो कितना मिलेगा भाई, वो कितना मिलेगा इस वाली के अंदर ईएम ईएमएफ टू लिख देते हैं, ये हायर बनेगा ये लोअर, वो कितना होगा, वो होगा mu naught I upon two pi. अब ये नेट दूरी, ये कितनी दूरी पर है भाई, ये ए प्लस बी, तो यहां पर आएगा ए प्लस बी और V L, V B small B, V small B, ये आया, इसके अंदर इतना आया, इसके अंदर इतना। कौन सी इस वाली रोड में ज्यादा ईएमएफ है कि इस वाली में, बताओ जरा। अरे इसको तो बी, ए से डिवाइड कर रहा हूं, इसको ए प्लस बी से डिवाइड कर रहा हूं ना, तो ये इसमें ज्यादा है इसके कंपेयर में, तो नेट ईएमएफ इस स्क्वायर में आ गया। अब नेट ईएमएफ इस स्क्वायर में कितना आया, अरे इन दोनों का सब्ट्रैक्ट कर दो यार, अरे यार नेट ईएमएफ कितना आया, नेट ईएमएफ नेट ईएमएफ कितना आया? ये हायर है, यानी mu naught I upon two pi A, और ये आ गया VB minus mu naught I upon VB upon two pi A plus B. ये लो भाई, कॉमन क्या आ गया? Mu naught I upon two pi A common आया, sorry mu naught I, mu naught I upon two pi, और ये वीबी कॉमन आया यहां पर वन बाई ए माइनस में ये A plus B. Net EMF आ गया। क्यों आया? क्योंकि जैसे जैसे दूर जाते चले गए इस वायर से मैग्नेटिक फील्ड वीक होने लगी, जैसे जैसे मैग्नेटिक फील्ड वीक होने लगी वैसे वैसे ईएमएफ भी जो प्रोड्यूस हो रहा था इस पर्टिकुलर लेंथ में वो भी वीक हुआ। अरे भाई एक कंप्लीट सर्कल बन गया ना। नेट ईएमएफ कैसे लिखते हैं? ये नेगेटिव टू पॉजिटिव गया हायर, फिर पॉजिटिव टू नेगेटिव गया माइनस कर देते हैं। अरे यार, अरे समझ रहे हो ना, जब तो करंट फ्लो करेगा। तो ये हमारे पास क्या आया, नेट ईएमएफ जो इस स्क्वायर में इंड्यूस हुआ है वो इतना हुआ है। तो करंट भी निकाल सकते हैं, इस स्क्वायर का नेट रेजिस्टेंस पता होगा, आर से डिवाइड कर तो करंट आ गया। अरे यार कुछ करना थोड़ी था, कॉन्सेप्ट है बस, एक फॉर्मूले पे इर्द गिर्द घूम रही है, अगर वो समझ में आ गया तो सारी चीज पकड़ में आ गई। अब एक और इसी क्वेश्चन को थोड़ा और ट्विस्ट करते हैं, इसी क्वेश्चन के साथ थोड़ा और ट्विस्ट करते हैं, थोड़ा खेल लेते हैं ना भाई, खेल लेते हैं हमारे साथ, हमको क्या दिक्कत है। ये लो भाई, ये लो, ये एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड है, बी नोट कांस्टेंट है, और इसके अंदर एक स्क्वायर रख दिया। क्या रख दिया? एक स्क्वायर। इसकी साइड ये ए, इसकी साइड भी ए, और ये we velocity से ऊपर की तरफ जा रहा है। तो नेट ईएमएफ कितना प्रोड्यूस होगा स्क्वायर में? Find out, find out net, find out, find out net EMF, EMF induce, induce in the square, in the square, square के अंदर जो नेट ईएमएफ इंड्यूस होगा वो कितना होगा बताओ जरा। अरे भाई ईएमएफ का फॉर्मूला क्या है? V cross B dot L, V cross B dot L, और एल हमने क्या बोला है? Displacement vector. L हमारे पास क्या है? डिस्प्लेसमेंट वेक्टर है। अब यूनिफॉर्म मैग्नेटिक फील्ड है भाई, अगर यूनिफॉर्म मैग्नेटिक फील्ड है तो डिस्प्लेसमेंट इनिशियल और फाइनल पोजीशन जीरो, तो एल की वैल्यू क्या बन गई? जीरो। तो नेट ईएमएफ कितना आएगा इसके अंदर? जीरो। यानी जब कभी किसी क्लोज लूप को यूनिफॉर्म मैग्नेटिक फील्ड के अंदर रख दूंगा तो उसके अंदर जो नेट ईएमएफ प्रोड्यूस होगा वो जीरो होगा।
क्या होगा? जीरो होगा। लेकिन अगर यही मैग्नेटिक फील्ड वेरिंग होती, यानी पोजीशन के साथ वो वेरी कर रही होती, मान लो इस पॉइंट पे अलग है, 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 तो हमें इसे इसी क्लोज लूप में ईएमएफ देखने को मिलता जैसे हमने ये एग्जांपल किया, क्योंकि इस रीजन में मैग्नेटिक फील्ड अलग है, इस रीजन में मैग्नेटिक फील्ड अलग है, यानी जैसे जैसे दूर जा रहा हूं मैग्नेटिक फील्ड डिक्रीज कर रही है, कांस्टेंट नहीं है। इसलिए हमें इस क्लोज लूप में नेट ईएमएफ देखने को मिला और हमने इसको टुकड़ों में तोड़ा और फिर सोल्व किया। इसको भी टुकड़ों में तोड़ के सोल्व करके देख लो, करके देखो जीरो आएगा। आगे देखते हैं, चलो Self Induction. अब Self Induction क्या है? Self induction Self induction is the phenomenon of production of induced EMF in a coil when changing current passes through it. क्या कह रहा है कि Self Induction एक फिनोमिना है। कब ये प्रोड्यूस होता है? जब मतलब जो ईएमएफ है वो कब इंड्यूस होगा? जब होगा जब हम किसी कोयल के अंदर चेंजिंग करंट क्या करेंगे, पास करेंगे, तो उसके अंदर क्या प्रोड्यूस हो जाएगा? ईएमएफ प्रोड्यूस हो जाएगा। और इस फिनोमिना को Self Induction कहते हैं। एग्जाम्पल के तौर पे समझिएगा कि मेरे पास ये कोयल है, मेरे पास क्या है, ये कोयल है, और ये कोयल के अंदर मैंने क्या लगा दी, एक बैटरी लगा दी इस प्रकार से। इस कोयल पे मैंने क्या लगा दी, एक बैटरी लगा दी। ये लो भाई, ये लगा दी बैटरी, और ये है स्विच। ये क्या है हमारे पास, है स्विच। ये हमारे पास क्या है, स्विच, ठीक है। और ये भी वोल्टेज की बैटरी। अभी स्विच क्या है, ओपन है। अभी स्विच ओपन है तो मैंने इस स्विच को क्या किया, क्लोज किया। जैसे ही स्विच को मैं, अब स्विच को क्या कर रहा हूं, क्लोज कर रहा हूं। स्विच को मैं क्या कर रहा हूं, क्लोज। जैसे ही स्विच को मैं क्लोज करता हूं तो इसके अंदर क्या प्रोड्यूस होने लगता है, करंट। यानी धीरे धीरे करंट बढ़ने लगता है, और एक टाइम के बाद करंट क्या होता है, सैचुरेशन हो जाता है, कांस्टेंट हो जाता है। यही तो होता है सर्किट में, एकदम से करंट अपनी मैक्सिमम पे नहीं पहुंचता, जीरो से बढ़ता है, ठीक है। जब इसमें करंट, अब ध्यान से देखना, जैसे स्विच को ऑन किया तो इसमें क्या होगा, करंट प्रोड्यूस होगा भाई, करंट इसमें धीरे धीरे बढ़ेगा, यानी करंट है इस कोयल में फ्लो करने लगेगा। जैसे ही करंट इस कोयल में फ्लो करेगा तो भाई करंट बढ़ेगा। कोयल कैसी है, ये कोयल है ना, इस कोयल में क्या फ्लो कर रहा है, मान लो करंट फ्लो कर रहा है। जब करंट फ्लो कर रहा है इस कोयल में आई, तो इस coil current current carrying coil क्या प्रोड्यूस करती है, मैग्नेटिक फील्ड। अरे यार रिंग, एक रिंग ली, उसमें करंट आई फ्लो करा दिया तो उसके सेंटर पे मैग्नेटिक फील्ड मिलती थी कि नहीं, वही होगा ना। तो ये करंट कैरिंग कॉइल है ना, रिंग है ना, सर्कल है, तो इसमें आई करंट, तो ये क्या प्रोड्यूस करेगा? मैग्नेटिक फील्ड। यानी इसके अंदर क्या होगा? Magnetic field. Magnetic field होगा तो इस क्लोज रिंग के अक्रॉस हमें क्या मिलेगा? Magnetic flux. अरे magnetic flux क्या होता है? बी इंटू ए। और मैग्नेटिक, ये करंट इसमें मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस करा ही रहा है और एरिया से मल्टीप्लाई कर दो तो इस रिंग के साथ क्या हो गया? Magnetic flux. अब यानी इस जैसे जैसे ही इसमें करंट फ्लो करने लगा तो इन रिंग्स के साथ हमें क्या मिला? इन कोइल्स में क्या मिला? हमें मिला magnetic flux. Magnetic flux यानी जैसे अब जैसे ही स्विच को क्लोज किया तो करंट इंक्रीज करने लगा, तो magnetic flux भी क्या करने लगा? इंक्रीज करने लगा। जब भी किसी कोयल में से magnetic flux चेंज करता है तो क्या प्रोड्यूस होता है? ईएमएफ। तो इसके अंदर क्या प्रोड्यूस होगा? ईएमएफ। अब करंट बढ़ रहा है तो ये चाहेगा कि इसके अंदर जो ये करंट बढ़ रहा है उसकी वजह से जो फ्लक्स बढ़ रहा है वो फ्लक्स ना बढ़े, तो ये अपने अंदर क्या प्रोड्यूस करेगा? ईएमएफ प्रोड्यूस करेगा। ईएमएफ की वजह से इसके अंदर क्या आएगा? करंट आएगा। और जिस डायरेक्शन में करंट फ्लो कर रहा है उसके अपोजिट डायरेक्शन में करंट क्या हो जाएगा? इंड्यूस हो जाएगा। अरे भाई करंट क्या हो जाएगा? इंड्यूस हो जाएगा। करंट क्या हो जाएगा? इंड्यूस, यानी इसके अंदर इंड्यूस यानी करंट जो आई है वो इंड्यूस हो गया, I dash बोल। किसके डायरेक्शन में? उसकी अपोजिट डायरेक्शन में। नहीं आई बात समझ में? जैसे ही स्विच को क्लोज किया तो क्लोज करते ही क्या हुआ, इन कोयल में करंट फ्लो करने लगा। जैसे इस कोयल में करंट फ्लो किया तो भाई साहब जब कोयल में करंट फ्लो करता है तो मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस करने लगा, यानी इसके सेंटर पे हमें मैग्नेटिक फील्ड, यानी इसके रीजन में हमें मैग्नेटिक फील्ड मिली। और जैसे ही ये मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस हुई तो यानी इसमें फ्लक्स आया, यानी अब टाइम के साथ जैसे स्विच को हमने ऑन किया है ना तो करंट धीरे धीरे बढ़ेगा, तो धीरे धीरे फ्लक्स भी इंक्रीज होगा। और जब किसी क्लोज कॉइल का फ्लक्स चेंज होता है तो उसमें ईएमएफ इंड्यूस होता है, और ईएमएफ इस प्रकार से इंड्यूस होता है ताकि उसमें कोई चेंजेस ना आ पाए। अब ये करंट जो इंक्रीज कर रहा है यही तो चेंजेस ला रहा है, तो इसी करंट को डिक्रीज करना चाहेगा तो उसके अपोजिट डायरेक्शन में करंट क्या हो जाएगा, इंड्यूस हो जाएगा। अब इसमें जो ईएमएफ प्रोड्यूस हुआ, जो इस फिनोमिना को, जो यानी खुद से इसमें भाई ईएमएफ इसमें बाहर से कहीं थोड़ी आया है, हमने तो सर्किट लगाई, स्विच ऑन किया और करंट फ्लो करा दिया, इसने इस कोयल ने ऑटोमेटिक ही अपने आप ईएमएफ को प्रोड्यूस किया। जो इसमें अपने आप ईएमएफ प्रोड्यूस हुआ है उसी को हम Self Induction बोलते हैं। इस पूरे फिनोमिना को हम क्या बोलते हैं, Self Induction. यही है Self Induction की definition. Self induction is the phenomenon of production of induced EMF in a coil. देखो, production of induced EMF in a coil when a changing current passing through it. देखो जैसे ही स्विच ऑन किया तो करंट इसमें क्या हुआ, जीरो से इंक्रीज होने लगा, यानी जीरो से मैक्सिमम की तरफ जाने लगा। जैसे ही ये इंक्रीज होने लगा तो इस कोयल के अक्रॉस जो फ्लक्स था वो भी इंक्रीज होने लगा। जैसे ही कोयल के अक्रॉस फ्लक्स इंक्रीज हुआ, लेकिन कोयल चाहती नहीं है कि इसके फ्लक्स में कोई चेंज आए, तो वो अपने आप में ईएमएफ इंड्यूस करती है, तो वो अपने आप में इस प्रकार से करंट प्रोड्यूस करेगी ताकि उस फ्लक्स को डिक्रीज कर पाए।
करंट ऐसे इंक्रीज कर रहा है ना, तो करंट इंड्यूस करंट की डायरेक्शन का उसके अपोजिट, तभी तो फ्लक्स को डिक्रीज करेगा। यही है Self Induction, ठीक है। अगर करंट इस डायरेक्शन में जैसे स्विच को क्लोज करते हैं तो करंट की डायरेक्शन ये है, तो इंड्यूस करंट की डायरेक्शन के अपोजिट होगी। दूसरा लो भाई डायग्राम, ये लो भाई, ये कॉइल्स, ये कॉइल, ये बैटरी, और अभी क्या था, अभी हमने क्लोज कर रखा था, अभी हमने यहां पर क्लोज किया ना स्विच को, अब हम स्विच को ओपन कर रहे हैं। अब हमने स्विच को क्या कर दिया, open, open switch, open switch, हमने स्विच को क्या कर दिया, ओपन कर दिया। जैसे ही स्विच को ओपन करूंगा, करंट मैक्सिमम था तो वो डिक्रीज होने लगेगा। अरे भाई करंट की डायरेक्शन अभी भी तो यही रहेगी, लेकिन करंट अब डिक्रीज हो रहा है। अब करंट डिक्रीज हुआ तो magnetic flux फिर डिक्रीज हुआ, लेकिन ये चाहता नहीं कि इसमें magnetic flux में कोई चेंज आए, तो ये अपने आप में ईएमएफ इंड्यूस करेगा और अपने अंदर ये करंट फ्लो कराने लगेगा, इस डायरेक्शन में कराएगा कि उसका फ्लक्स डिक्रीज ना हो पाए। तो फ्लक्स डिक्रीज कब नहीं होगा, ये डायरेक्शन जो इंड्यूस करंट की होगी, तो यही इसी डायरेक्शन में होना पड़ेगा ना भाई, नहीं तो डिक्रीज कर जाएगा। ये जब हम स्विच को ओपन कर रहे हैं, यानी जब भी हम कोई कोयल है उसमें चेंजिंग करंट पास कराएंगे तो उसके अंदर ईएमएफ इंड्यूस होगा ही होगा। देखो हमने तो केवल चेंजिंग करंट पास कराया है और उसके अंदर जो ईएमएफ इंड्यूस हुआ वो खुद से हुआ है, उस ईएमएफ को हम क्या कहते हैं, Self Induction. इस पूरे फिनोमिना को हम क्या कहते हैं, Self Induction. अब यहां से एक बात समझ में आ रही है कि जो ये करंट है, ये जो करंट और ये जो कोयल है, इस कोयल के साथ क्या एसोसिएटेड है, फ्लक्स है ना, फ्लक्स एसोसिएटेड है इस कोयल के साथ। यानी जो इस कोयल के साथ जो फ्लक्स है वो किसके प्रोपोर्शनल है, करंट के। ज्यादा करंट इंड्यूस होगा तो ज्यादा फ्लक्स चेंज होगा, ज्यादा फ्लक्स चेंज होगा तो ज्यादा ईएमएफ प्रोड्यूस होगा। अरे यार ये क्या है, फ्लक्स अक्रॉस द कोयल, ये क्या है, करंट इन द कोयल. नहीं आई बात समझ में? अरे आई के नहीं आई? ये क्या है, फ्लक्स। ये जो कोयल्स है ना, इन कोयल्स के अक्रॉस फ्लक्स। अरे भाई ये जो कोयल सिंगल कोयल उठा के यहां रख दी ना, इस कोयल का क्रॉस फ्लक्स, भाई इस सर्किट में ज्यादा, इस सर्किट में ज्यादा, इस कोयल में ज्यादा करंट होगा एक्सटर्नल तो ज्यादा मैग्नेटिक फील्ड होगी, ज्यादा मैग्नेटिक फील्ड होगी तो ज्यादा क्या होगा, magnetic flux. ज्यादा magnetic flux होगा तो ज्यादा ईएमएफ प्रोड्यूस होगा ना भाई। तो फ्लक्स किसके डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है, करंट के। तो फ्लक्स किस पे डिपेंड कर रहा है, तो करंट पे। अरे यार तो flux is directly proportional to current. अब ये डायरेक्टली प्रोपोर्शनलिटी को हटाने के लिए हम कांस्टेंट टर्म से मल्टीप्लाई कर देंगे, उसको हमने बोल दिया एल, और इस एल को हम क्या कहते हैं, self inductance. Self inductance, self inductance बोल देते हैं, या फिर इसको हम इंडक्टेंस भी बोल देते हैं, घबराने वाली बात नहीं है। या फिर हम इसको ये बोल देते हैं कोफिशिएंट ऑफ Self Inductance, बात एक ही है। इसको आप सेल्फ इंडक्टेंस बोल दो, इंडक्टेंस बोल दो, कोफिशिएंट ऑफ Self Inductance बोल दो, एक ही बात है।
अरे यार समझे कि नहीं समझे, है ना, है ना, अरे समझे कि नहीं समझे? तो ये हमारे पास है फाई। अब इसके अंदर जो ईएमएफ प्रोड्यूस हो रहा है वो ईएमएफ कितना होगा भाई? ईएमएफ क्या होता है? Minus of d phi by d t. Phi की वैल्यू अभी निकाली है, तो ईएमएफ इसके अंदर क्या आया? Minus of d by d t, और ये क्या है? एल आई। और यहां से हम बोल रहे हैं कि इसके अंदर जो ईएमएफ निकल कर आया वो कितना आया? Minus L d I by d t. ये लो भाई, और यहां पर एल क्या है? सेल्फ इंडक्टेंस, ठीक है। एल क्या है? सेल्फ इंडक्टेंस या कोफिशिएंट ऑफ सेल्फ इंडक्टेंस या फिर इंडक्टेंस, कुछ भी कह दो, समझ में आई ना ये क्या है? ये है सेल्फ इंडक्टेंस, समझे? जैसे ये हमारे पास ये कोयल थी और इस कोयल में हमने क्या किया, ये बैटरी लगाई और हमने इस कोयल को जैसे ही क्लोज किया तो इसमें करंट फ्लो करने लगा, और जो करंट है वो जो ये सिंगल कोयल है भाई साहब, ये कोयल, ये सिंगल कोयल लिया, इस सिंगल कोयल में क्या फ्लो कर रहा है? ये करंट आई जो इस बैटरी ने प्रोड्यूस किया है, ठीक है। और जब इसमें करंट आई है तो इसकी वजह से इसमें क्या होगी? मैग्नेटिक फील्ड। मैग्नेटिक फील्ड है तो इस कोयल के क्रॉस क्या मिलेगा? फ्लक्स। तो जो फ्लक्स है इस कोयल के क्रॉस, ये सिंगल सिंगल है, बहुत सारी कोयल है ना, तो सभी में फ्लक्स होगा। तो जो ये फ्लक्स है वो किसके प्रोपोर्शनल है भाई? करंट के। किसमें? सर्किट में जो करंट है या इस कोयल में जो करंट है उसके। तो इस डायरेक्टली प्रोपोर्शनलिटी को हटाने के लिए फिर से बता रहा हूं मैं, एल आई से मल्टीप्लाई किया। इस एल को हम कहते हैं सेल्फ इंडक्टेंस। फिर से समझा दिया, नहीं समझ में आया हो तो। Self inductance, coefficient of self inductance या फिर इंडक्टेंस बोल दो, बात एक ही है, कितनी बार बोलूं इस बात को। तो इसके अंदर जो ईएमएफ प्रोड्यूस होगा वो कितना होगा? अरे भाई ईएमएफ क्या होता है हमारे पास? ईएमएफ होता है minus of L d phi by d t. तो हमने माइनस, अरे क्या लिख दिया, एल क्यों आएगा, minus d phi by d t, minus d phi by d t, और यहां से हमने लिख दिया minus of L d I by d t. ये लो भाई, इस पूरे फिनोमेना को हम कहते हैं सेल्फ इंडक्शन। और ये एल हमारा इंडक्टेंस है, ये एल हमारा क्या है, ये एल हमारा क्या है, inductance, that is the inductance. अब इंडक्टेंस की यूनिट, किस यूनिट में इसको मेजर किया जाता है? हेनरी। हेनरी यानी एच इसका सिंबल है। किस यूनिट में इसको मेजर करते हैं? हेनरी। ठीक है, चलो भाई आगे चलते हैं। ये रहा अगला Mutual Induction, पढ़ते हैं समझते हैं क्या होता है। Mutual induction is the phenomenon of production of induced EMF in one coil due to change of current in the neighbouring coil. कह रहा है जब एक कोयल के अंदर हम करंट को चेंज करेंगे, उसके बगल में जो दूसरी कोयल है उसके अंदर ईएमएफ प्रोड्यूस हो जाएगा।
यानी एक कोयल में हम क्या कर रहे हैं, करंट को चेंज कर रहे हैं, या तो करंट इंक्रीज कर रहा हो या फिर करंट डिक्रीज, यानी टाइम के साथ करंट चेंज करना चाहिए। एक कोयल के अंदर जब हम करंट को चेंज कर रहे हैं तो उसका इफेक्ट हमें उसके बगल में जो कोयल है उसमें देखने को मिल रहा है, और उसके बगल में जो कोयल है उस, उसमें हमें करंट देखने को मिला है। अब उसमें करंट कब आएगा, उसके अंदर ईएमएफ इंड्यूस हुआ होगा। यानी अगर हम एक कोयल के अंदर करंट को चेंज करेंगे तो जो चेंज हो रहा है करंट उसकी वजह से बगल में जो कोयल है उसके अंदर हमें ईएमएफ इंड्यूस होता हुआ दिखता है। ईएमएफ इंड्यूस हुआ है तो बगल वाली कोयल में भी करंट फ्लो होता हुआ दिखता है। और इस पूरे फिनोमिना को हम Mutual Induction कहते हैं। इस पूरे फिनोमिना को हम क्या कहते हैं, Mutual Induction कहते हैं। अब इस वाली कोयल को प्राइमरी बोला, इस वाली कोयल को मैंने सेकेंडरी बोला। मैंने क्या किया, प्राइमरी जो कोयल है, प्राइमरी कोयल के स्विच को क्लोज कर दिया। जैसे स्विच को क्लोज किया तो सर्किट में करंट क्या करने लगा, इंक्रीज करने लगा। सर्किट में करंट इंक्रीज करेगा यानी इसमें करंट क्या कर रहा है, टाइम के साथ इंक्रीज कर रहा है। तो मेरे को यहां पर क्या देखने को मिला, मेरे को यहां पर ईएमएफ प्रोड्यूस होता हुआ दिखाई दिया। अब ईएमएफ इसमें कैसे प्रोड्यूस हुआ होगा, मान लो इसके अंदर करंट क्या कर रहा है, इसके अंदर करंट इंक्रीज कर रहा है, करंट इंक्रीज कर रहा है, कोयल है तो ये क्या प्रोड्यूस करेगी, मैग्नेटिक फील्ड लाइन। अरे भाई ये कोयल है ना, ये ऐसे कोयल है, ऐसे एक कोयल है ना, ये स्प्रिंग टाइप की ये कोयल है, यानी इसमें करंट ऐसे जा रहा है। अगर इसमें करंट ऐसे जा रहा है तो ये क्या प्रोड्यूस करेगा मेरे प्यारे बच्चों, ये मैग्नेटिक फील्ड लाइन, और इसके बगल में ये रही कोयल। अरे ये ऐसे ही तो कोयल रखी हुई है बहुत सारी स्प्रिंग शेप में, ये कोयल ऐसे ही तो रखी हुई है। अब इसमें करंट चेंज कर रहा हूं तो चेंजिंग करंट क्या प्रोड्यूस करेगा, चेंजिंग मैग्नेटिक फील्ड, यानी इसमें से क्या निकलेगी, मैग्नेटिक फील्ड लाइन निकलेंगी। और मैग्नेटिक फील्ड लाइन क्या करती है, क्लोज लूप बनाती है, यानी इसमें जो मैग्नेटिक फील्ड लाइन निकली है वो इस वाली में भी जा रही है, यानी इसमें जो मैग्नेटिक फील्ड लाइन है वो इस इसके बगल में जो कोयल है उसमें पास हो रही है। और ये जो मैग्नेटिक फील्ड लाइन है टाइम के साथ चेंज कर रही है, इनकी जो स्ट्रेंथ है वो चेंज कर रही है। अगर इस कोयल ने, इस कोयल में जो करंट आई था, ये करंट क्या कर रहा है, टाइम के साथ चेंज कर रहा है, तो ये मैग्नेटिक फील्ड की जो स्ट्रेंथ है वो भी क्या करेगी, टाइम के साथ चेंज करेगी। अगर चेंज करेगी तो इस कोयल में जो नेट magnetic flux है वो भी क्या करेगा, चेंज करेगा। अगर magnetic flux इस कोयल का चेंज करेगा तो इसके अंदर क्या प्रोड्यूस हो जाएगा, ईएमएफ इंड्यूस हो जाएगा। ईएमएफ इंड्यूस होगा तो इसमें क्या आएगा, करंट इंड्यूस हो जाएगा। इस इसमें यही ऐसा ही हो रहा है, यहां पर यहां पर ये ऐसा ही हो रहा है कि करंट इस कोयल में जा रहा है, इस कोयल में करंट जाने की वजह से इन कोयल्स में क्या प्रोड्यूस हो गया, मैग्नेटिक फील्ड लाइन प्रोड्यूस हो गया। और ये कोयल इसके बहुत पास है, ये वाली दूसरी, तो यहां से मैग्नेटिक फील्ड लाइन निकलेंगे, वो क्लोज लूप बनाएंगी, तो दूसरी जो कोयल है उसमें ये पास कर रही है।
अब टाइम के साथ करंट चेंज कर रहा है, इस कोयल ने जो मैग्नेटिक फील्ड लाइन प्रोड्यूस करी वो भी टाइम के साथ चेंज हुई, यानी या इस कोयल में अब जो मैग्नेटिक फील्ड लाइन जो जा रही है वो टाइम के साथ चेंज हो रही है, यानी इस कोयल के साथ जो फ्लक्स होगा, फ्लक्स क्या होता है, मैग्नेटिक फील्ड लाइन इनटू में एरिया, यानी वो फ्लक्स भी क्या होगा, चेंज। और जब चेंज फ्लक्स होगा, यानी किसी कोयल का कि, किसी कोयल का जो फ्लक्स चेंज होता है टाइम के साथ, तो उसमें ईएमएफ प्रोड्यूस होता है। तो इसके अंदर क्या होने लग जाएगा, ईएमएफ होने लग जाएगा, यानी ईएमएफ प्रोड्यूस हो जाएगा, करंट इंड्यूस हो जाएगा। यानी अब ये करंट जो इंड्यूस हुआ है ये किसकी वजह से, किसमें हुआ है, देखो भाई ये सेकेंडरी कोयल का फ्लक्स है ना, और कौन से करंट की वजह से, प्राइमरी कोयल की करंट की वजह से हमें सेकेंडरी कोयल में फ्लक्स को चेंजेस देखने को मिल रहा है। यानी सेकंड कोयल का जो फ्लक्स है वो किसके प्रोपोर्शनल है, प्राइमरी सर्किट में जो करंट है वो, इस प्राइमरी सर्किट में जो करंट है वो सेकेंडरी कोयल के फ्लक्स के, ठीक है। देखो ये, ये जो कोयल है ना सेकेंडरी कोयल, इसका जो फ्लक्स है ये इस कोयल से अटैच जो फ्लक्स है वो फ्लक्स किससे रिलेटेड है, प्राइमरी कोयल में कितना करंट है। अगर प्राइमरी कोयल का करंट बढ़ाऊंगा तो सेकेंडरी कोयल का फ्लक्स भी बढ़ेगा, क्योंकि अगर प्राइमरी कोयल का करंट बढ़ेगा तो इसकी मैग्नेटिक, भाई करंट कैरिंग कोयल है ना, और मैग्नेटिक फील्ड का फॉर्मूला क्या होता है, वो होता है mu naught I upon two R, जो रेडियस होगा। अगर ये करंट बढ़ेगा तो ये मैग्नेटिक फील्ड बढ़ेगी, अब ये मैग्नेटिक फील्ड टाइम के साथ ये भी बढ़ेगी, तो ये बढ़ेगा तो फ्लक्स भी बढ़ेगा। तो भाई साहब फ्लक्स देखा जाए सेकेंडरी कोयल में जो फ्लक्स है वो किसके, किस पे डिपेंडेंट है, प्राइमरी कोयल के अंदर जो करंट है, ठीक है ना। तो हमने कह दिया सेकेंडरी कोयल के अंदर ये, यानी ये जो सेकेंडरी कोयल है इसके, इस कोयल में ये जो फ्लक्स अटैच है सेकेंडरी कोयल का वो किस पे डिपेंड है, प्राइमरी कोयल में जो करंट है उस पर डिपेंड है। और डायरेक्टली प्रोपोर्शनलिटी को हटाने के लिए हम कांस्टेंट से मल्टीप्लाई कर देंगे और ये हमारे पास आ गया, ये हमारे पास इक्वेशन नंबर फर्स्ट आ गई। तो ईएमएफ सेकेंडरी कोयल में कितना प्रोड्यूस होगा भाई, ईएमएफ का फॉर्मूला क्या है, वो है minus d phi by D T, कौन सा, सेकेंडरी कोयल के अंदर, और ये हमारे पास है ही, तो यहां से जो ईएमएफ की वैल्यू आई वो कितनी आई, minus M D I by D T. अब ये I current क्या है, करंट है ये प्राइमरी कोयल का, और जो ये ईएमएफ प्रोड्यूस हुआ है ये हुआ है सेकेंडरी कोयल में। समझे कि नहीं समझे? ठीक है, change in current in the primary coil, ठीक है, अगर प्राइमरी कोयल के अंदर जो करंट चेंज हो रहा है टाइम के साथ उसको एम से मल्टीप्लाई कर दो। एम क्या है, म्यूचुअल इंडक्टेंस, इसको म्यूचुअल इंडक्टेंस भी बोल देते हैं, ठीक है, हाँ ठीक है, म्यूचुअल इंडक्टेंस। और, और जो म्यूचुअल इंडक्टेंस है, म्यूचुअल इंडक्टेंस इनटू में D I by D I P, यानी जो change in current in the primary coil वो हमें क्या देता है, सेकेंडरी कोयल में जो ईएमएफ इंड्यूस हुआ है वो देता है।
ठीक है, समझ में आई बात? क्या कहा है मैंने? मैंने कहा है, देखो फिर से बता देता हूं, फिर से बता देता हूं कैसे हुआ है। ये कॉइल एक सिंगल कॉइल ले ली मैंने, ये बहुत सारी कॉइल है, ये बहुत सारी कॉइल, तो मैंने एक सिंगल कॉइल ली भाई। यहाँ पे स्विच को क्लोज किया तो करंट फ्लो करेगा, तो इन कॉइल में भी करंट होगा, इस कॉइल में करंट है, उसको आईपी बोल दिया। अब करंट कैरिंग कॉइल है तो वो क्या प्रोड्यूस करेगी? मैग्नेटिक फील्ड। मैग्नेटिक फील्ड का फॉर्मूला क्या होता है भाई? आर के लिए, सर्कल के लिए mu naught I upon two R. I क्या है? Current in the coil. अगर देखो, अगर मैं इस कॉइल में करंट बढ़ाऊंगा तो इस कॉइल में करंट बढ़ाऊंगा तो ये मैग्नेटिक फील्ड क्या करेगी? बढ़ेंगी। अब यहां से मैग्नेटिक फील्ड लाइन निकली, वो तो क्लोज लूप बनाती है, यहां गई ऐसे क्लोज लूप बनाई, समझ रहे हो ना। अब ये मैग्नेटिक फील्ड लाइन जो इसमें प्रोड्यूस हुई है वो इसमें से भी पास कर रही है। अब इसमें से पास करी, अब देखो प्राइमरी कॉइल में करंट चेंज कर रहा है, करंट चेंज करेगा तो मैग्नेटिक फील्ड लाइन चेंज करेगी, यानी यहां पर भी टाइम के साथ मैग्नेटिक फील्ड लाइन चेंज करेगी, मैग्नेटिक फील्ड लाइन चेंज करेगी तो इस कॉइल के साथ जो फ्लक्स है वो भी चेंज करेगा। अगर फ्लक्स चेंज करेगा तो क्या प्रोड्यूस हो जाएगा सेकेंडरी कॉइल में? ईएमएफ। तो यहां से क्या बात समझ में आई, यानी सेकेंडरी कॉइल का जो फ्लक्स है, ये सेकेंडरी कॉइल है, ये हमारे पास है सेकेंडरी कॉइल है, सेकेंडरी कॉइल का जो फ्लक्स है वो किस पे डिपेंड कर रहा है? प्राइमरी कॉइल में जो करंट है उस पर डिपेंड कर रहा है। यानी फिर से फिर से समझ लो, सेकेंडरी कॉइल का जो फ्लक्स है वो प्राइमरी कॉइल के कॉइल में जो करंट है उस पर डिपेंड कर रहा है। प्रोपोर्शनलिटी को उठाने के लिए कांस्टेंट से मल्टीप्लाई कर दिया, ये लो भाई। इसको हम क्या बोलते हैं? इसको हम बोलते हैं म्यूचुअल इंडक्टेंस। उसको हम क्या बोल देते हैं? म्यूचुअल इंडक्टेंस। इसको हम क्या बोल देते हैं? Mutual inductance. और ईएमएफ होता क्या है? ईएमएफ होता है minus d phi by d t. कौन से के अंदर ईएमएफ निकाल रहे हैं? सेकेंडरी कॉइल के अंदर। तो हमारे पास यहां पर क्या आ गया? Minus M D I P by D T, ये आ गया ईएमएफ। अब जब ये ईएमएफ आया है ये सेकेंडरी कॉइल में प्रोड्यूस हुआ है, यानी सेकेंडरी कॉइल में जो सेकेंडरी कॉइल के अंदर जो ईएमएफ प्रोड्यूस हुआ है वो किस पर डिपेंड कर रहा है? जो प्राइमरी कॉइल के अंदर जो करंट है वो जो चेंज हो रहा है टाइम के टाइम के हिसाब से उस पर डिपेंड कर रहा है। यानी EMF is equal to minus M D I P by D T, that is the mutual inductance. एक तो ये फॉर्मूला बन गया यहाँ पे, और एक ये फॉर्मूला याद रखने वाला है, इस पर क्वेश्चन पूछ लेता है भाई म्यूचुअल इंडक्टेंस। ठीक है, चलो क्वेश्चन करते हैं, प्रीवियस ईयर प्रॉब्लम देखते हैं कि कैसी कैसी पूछी गई है। चलो शाबाश। तो पहली 2022 के में जो क्वेश्चन पूछा गया वो आपके सामने ये रहा, ये रहा भाई साहब। क्या कह रहा है? कह रहा है a circular loop of wire with radius r is centred at the origin of of the X Y plane. यानी सर्कुलर लूप है जिसका रेडियस are है और ओरिजिन सेंटर पर लिया है, और वो किस प्लेन में प्रेजेंट है? एक्स वाई प्लेन में है। सर्कुलर लूप को एक्स वाई प्लेन में रख दिया गया, ठीक है, यानी रख देते हैं, मान लेते हैं ये हमारे पास कौन सा प्लेन है, ये हम हमने मान लिया एक्स, ठीक है, और ये हमारे पास कौन सा है वाई, और ऊपर की तरफ कौन सा है जेड, या फिर ऐसे लिख लो, ये एक्स, ये वाई और ये जेड, और एक्स वाई प्लेन में हमने क्या रख रखी है, सर्कल, ये रख दी सर्कल, ये हमने क्या रख दी, एक्स वाई प्लेन में सर्कल, ऐसे, ठीक है। ये एक्स वाई प्लेन में है सर्कल, सर्कल ये कौन से प्लेन में है, एक्स वाई प्लेन में। चलो भाई बहुत ही ज्यादा बढ़िया, ठीक है, समझाने के लिए बनाया है, यानी हमने एक्स वाई प्लेन में एक सर्कल रख दिया। अब इसको थोड़ा सा इस प्रकार से बना लेते हैं। अरे यार हैंग कर गया, हैंग कर गया है ना, चलो हाँ ये रहा, ये रहा, ये सर्कल है, एक्स वाई प्लेन में है, और ठीक है आगे चलते हैं। The magnetic field at point with a loop is this. Magnetic field दे रखा है जेड एक्सिस के अलोंग। अब जेड एक्सिस को हम इनवर्ड मान लेते हैं एक बार, एक बार ये ओरिजिन है और जेड एक्सिस के अलोंग क्या है, मैग्नेटिक फील्ड लाइन है। ओरिजिन यहां पर जेड एक्सिस के अलोंग क्या है, मैग्नेटिक फील्ड लाइन, और magnetic field line Z axis के अलोंग कितनी दे रखी है मेरे प्यारे बच्चों, अगर मैं बात करूं तो देखो जरा, ये दे रखी है के रो आर की पावर थ्री, के रो आर की पावर थ्री, टी की power three, Z cap, that is the magnetic field, where K is positive constant of appropriate dimension, neglecting the effect of any current induced in the loop, the magnitude of the induced EMF in the loop at time t। ये कह रहा है जो ये सर्कुलर लूप दे रखा है इसके अंदर जो ईएमएफ इंड्यूस होगा वो कितना होगा वो आपको बताना। यानी हमारे पास ये ओरिजिन माना था, ये रहा वो ओरिजिन, और जेड एक्सिस के अलोंग क्या है, मैग्नेटिक फील्ड है, क्या है, मैग्नेटिक फील्ड है। मैग्नेटिक फील्ड कितनी दे रखी है जेड एक्सिस के अलोंग, ये दे रखी है के रो आर के पावर थ्री टी की पावर थ्री जेड कैप। तो ये कह रहा है इस कोयल के अंदर जो ईएमएफ प्रोड्यूस होगा वो कितना होगा, ये आपके पास ऑप्शन है। तो ईएमएफ निकालने का फॉर्मूला क्या है भाई साहब, ईएमएफ निकालने का फॉर्मूला क्या है, अगर मैं न्यूमेरिकल वैल्यू की बात करूं तो d phi by d t, ठीक है, ये है। अगर फाई कैसे निकालते, फाई हमें पता है बी डॉट डी एस, ये फॉर्मूला है फाई निकालने का। मैग्नेटिक फील्ड दे रखी है, एरिया लेना है। अब ध्यान से देखो, जो ये मैग्नेटिक फील्ड है ना, ये किस पे डिपेंड कर रही है, ये आर पर डिपेंड कर रही है। यहां पर देखो मैग्नेटिक फील्ड क्या लिखा है, रो फाई जेड टी। ये रो एक तरीके से किसको रिप्रेजेंट कर रहा है, रेडियस को। यहां पर जो ये रे, रो है ये रेडियस को रिप्रेजेंट कर रहा है। किसको रिप्रेजेंट कर रहा है, रेडियस को। तो मैंने क्या किया, मेरे को भाई साहब फ्लक्स निकालना है ना, तो मैंने सबसे पहले एक छोटी सी रिंग मानी। मैंने एक छोटी सी क्या मान ली, मैंने एक छोटी सी रिंग मान ली। ये ले भाई, ये लो रिंग, ये लो, ये लो रिंग। इस रिंग का एरिया क्या होगा डीएस बताओ भाई। इसका रेडियस क्या है, स्मॉल आर, विड्थ क्या है इस रिंग की, डी आर। तो भाई मेरे को इस रिंग का एरिया बताओ, तो लेंथ क्या बनेगी, टू पाई आर इंटू में विड्थ क्या हो गई, डी आर।
अब देखो रेडियस क्या माना है, रो माना है, तो हम स्मॉल और की स्मॉल are की जगह क्या लेंगे, रो लेंगे। स्मॉल are की जगह हम क्या लेंगे मेरे प्यारे बच्चों, रो लेंगे। क्या लेंगे, स्मॉल are की जगह रो, यानी ये जो रेडियस है ये क्या है, रो है, और इसकी जो विड्थ है हमारे पास रो क्या है, रो है, और इसकी जो विड्थ है ये रही विड्थ है, इसकी विड्थ क्या है, डी रो। ठीक है, तो हम यहां इसका ये जो छोटा सा एरिया लिखना चाहते हैं, इसका छोटा सा एरिया जो बनेगा वो कितना बनेगा, इसकी लेंथ क्या बनेगी, लेंथ बनेगी टू पाई रो, और इसकी विड्थ क्या है, d rho, two pi rho into d rho, that is a small area. अब ये एरिया किस डायरेक्शन में होगा, जेड एक्सिस के अलोंग होगा ना। अरे ये तो रिंग है ना, रिंग है, रिंग है ना, तो क्लोज एरिया कितना बनेगा इसके लिए, जेड एक्सिस के अलोंग, तो यानी जेड कैप। तो बी पता है, डीएस पता है, दोनों के दोनों वैल्यू यहां पर रख दो, फाई आ जाएगा। तो फाई की वैल्यू कितनी आ गई हमारे पास यहां से, बी की वैल्यू कितनी है भाई, बी कितनी दे रखी है हमें, ये रही के रो की पावर थ्री, टी की power three, Z cap dot two pi rho, two pi rho d rho Z cap. तो फाई की वैल्यू बन गई हमारे पास के टी की पावर थ्री, टू पाई रो की पावर फोर, के टी की पावर थ्री, के टी की पावर थ्री, टू पाई रो की पावर फोर इंटू डी रो, ये रहा फ्लक्स। ठीक है, टू पाई के बाहर अंदर आ गया टी की पावर थ्री, रो की पावर फोर, डी रो, और डेंसिटी कहां से कहां तक वेरी कर रही है भाई, रेडियस क्या है, जीरो से आर, मतलब ये डेंसिटी का नाम आ रहा है, ये जो रेडियस है, ये जो ये जो रिंग बनी किस रेडियस की बनी है, आर। ठीक है, तो कहां से कहां तक करेंगे, जीरो से कैपिटल आर। ठीक है, तो हम इसको इंटीग्रेशन कर देंगे तो फाई की वैल्यू आ गई हमारे पास टू पाई के टी की पावर थ्री, रो की पावर, इंटीग्रेशन करो, टी की पावर थ्री, रो की पावर फाइव बाई फाइव। ठीक है, तो हमारे पास यहां से phi is equal to two pi K T की पावर थ्री, ठीक है, आर लिमिट पुट करो, आर की पावर फाइव बाई फाइव। अब ईएमएफ निकालना है, ईएमएफ क्या होता है, D phi by D T. तो हम जब डिफरेंशिएशन करेंगे तो six pi K T square R की power six by five, sorry R की power five by five. Six pi K, six कौन सा है पहला option, six pi K T square R की पावर फाइव बाई फाइव, यानी कौन सा ऑप्शन करेक्ट है, ऑप्शन ए इसका करेक्ट आंसर है।
सिंपल सा था, ठीक है। बस यहाँ पर मैग्नेटिक फील्ड जो है वो टाइम पर भी डिपेंड कर रही है, साथ ही साथ इस रीजन में पोजीशन पर भी डिपेंड कर रही है, बस इसमें ये ध्यान देना था। नेक्स्ट क्वेश्चन 2021 में पूछा गया है, वो आपके सामने ये रहा। क्या कह रहा है, a small conducting square loop of side L is placed inside a concentric concentric large conducting square loop of side L, capital L. The value of mutual inductance of the system is expressed as, ठीक है, ये हमें वैल्यू दे रखी है म्यूचुअल इंडक्टेंस की, यानी म्यूचुअल इंडक्टेंस की जो वैल्यूज हमें यहाँ पर दे रखी है वो क्या दे रखी है इस प्रकार से, N mu naught small L square pi L, ठीक है। आगे कहता है the value of N is, जो ये एन की वैल्यू है वो क्या होगी, यानी यहाँ पर जो हमने ये एन ले रखा है, ये जो एन है इस एन की वैल्यू आपको बतानी है क्या होगी। क्वेश्चन में दो स्क्वायर लूप है, दो स्क्वायर लूप है, एक रहा ये स्क्वायर लूप, एक रहा ये, एक ये बड़ा, ये ऐसे, इस वाले की साइड है कैपिटल एल स्क्वायर लूप है, इस वाले की साइड है स्मॉल एल, क्या है स्मॉल एल, ये गिवन है। और साथ ही साथ इसने कहा भी है capital L is greater greater than small L, बोल रहा है, बहुत मतलब है जो ये कैपिटल एल का जो स्क्वायर वो बहुत बड़ा है स्मॉल एल के उस कंपेयर में, ये छोटा सा स्क्वायर और ये बहुत बड़ा है, ये है। आगे इसमें कहता है कि एन की वैल्यू बतानी है, the value of mutual inductance, यानी इन दोनों के बीच में म्यूचुअल इंडक्टेंस है, यानी म्यूचुअल इंडक्टेंस दे रखा है, और कहता है the value of mutual inductance of the system, जो म्यूचुअल इंडक्टेंस है वो सिस्टम की, इन दोनों के बीच में जो म्यूचुअल इंडक्टेंस होगा यानी कैपिटल एम, वो इसके बराबर है, म्यूचुअल इंडक्टेंस कैपिटल एम इसके बराबर है। कह रहा है कि एन की वैल्यू क्या हो, ये गिवन है कि भाई कैपिटल एल यानी बड़े वाला जो स्क्वायर है और छोटे वाला जो स्क्वायर है, इन दोनों के बीच में म्यूचुअल इंडक्टेंस प्रेजेंट है, वो वैल्यू कितनी दे रखी है, इतनी दे रखी है। ये कह रहा है कि ये इसके बराबर है, लेकिन इसमें जो स्मॉल एन है ना उसकी वैल्यू क्या होगी वो आपको निकालनी। अब म्यूचुअल इंडक्टेंस मैंने पढ़ाया है, म्यूचुअल इंडक्टेंस मैंने पढ़ाया है। अब ध्यान से देखो जरा, अब बड़ा वाला एल में मान लेते हैं कि करंट आई फ्लो कर रहा है, कितना करंट आई फ्लो कर रहा है मान लिया मैंने इसके अंदर, इसके अंदर जो करंट है वो स्मॉल आई फ्लो कर रहा है, कितना करंट फ्लो कर रहा है स्मॉल आई। अब जब ये स्मॉल आई करंट फ्लो कर रहा है और ये टाइम के साथ चेंज हो रहा है, जब ये टाइम के साथ चेंज होगा एक तरीके से यहां पर भी ये मैग्नेटिक फील्ड को क्या करेगा, प्रोड्यूस करेगा, यानी यहां पर मैग्नेटिक फील्ड आएगी। अब ये करंट है ना, ये वाला करंट यहां पर मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस कर रहा है ना छोटे वाले के अंदर, और छोटे वाले का रीजन छोटा सा है, यानी एक समान मैग्नेटिक फील्ड होगी जो ये प्रोड्यूस करेगा।
अरे भाई कैपिटल स्क्वायर है, उसके अंदर करंट आई है, तो क्या वो सेंटर पर मैग्नेटिक फील्ड बनाएगा कि नहीं बनाएगा? बिल्कुल बनाएगा। और उसके सेंटर पे एक बहुत छोटा सा डब्बा रख दिया, बड़े के कंपेयर में रख दिया ना, तो इस रीजन में मैग्नेटिक फील्ड होगी। अब टाइम अगर करंट चेंज करेगा तो ये मैग्नेटिक फील्ड लाइन भी चेंज करेगी, मैग्नेटिक फील्ड लाइन चेंज करेगी तो क्या होगा, इसका magnetic flux चेंज करेगा। अगर इसका magnetic flux चेंज करेगा तो क्या होगा, इसमें ईएमएफ इंड्यूस होगा, क्योंकि म्यूचुअल इंडक्टेंस हो रहा है। यही तो कहानी थी सारी भाई, एक कोयल के अंदर यही तो कहानी थी। ये रही, ये इस कोयल के अंदर करंट चेंज करता है तो इसमें फ्लक्स आता है, और फ्लक्स को हम क्या लिखते थे, M इंटू आई पी, यानी flux of secondary coil is equal to mutual inductance into current in the primary coil. वही फॉर्मूला यहां पर भी लगाना पड़ेगा, यहां पर भी लगेगा भाई। ये म्यूचुअल इंडक्टेंस का क्वेश्चन है। यानी अब मेरे को एक बात बताओ, इस वाले को स्क्वायर लूप को हमने कैसा क्या नाम दे दिया, इस वाले को हमने नाम दिया प्राइमरी, प्राइमरी, इस वाले को क्या नाम दिया प्राइमरी, और इस वाले को हमने क्या नाम दिया सेकेंडरी। और आपको पता है सेकेंडरी कॉइल के अंदर जो फ्लक्स होगा वो mutual inductance inductance into current into the primary coil, यही होगा, यही तो फॉर्मूला है। अब इसके अंदर जो फ्लक्स होगा सेकेंडरी कॉइल के अंदर वो कितना होगा भाई, फॉर्मूला क्या है, बी डॉट डी एस, यही तो है निकालने का फॉर्मूला तरीका। अब मैग्नेटिक फील्ड कितनी होगी यहां पर, पहली बात, अरे भाई करंट इसमें फ्लो कर रहा है तो यहां पर मैग्नेटिक फील्ड होगी कि नहीं होगी, बिल्कुल होगी। अब देखो ये सेंटर था ना, ये सेंटर था, ये दूरी क्या बनेगी भाई, एल बाई टू। अरे भाई सेंटर है ना ये, तो ये दूरी क्या होगी, एल बाई टू। ये एंगल कितना बनेगा, ध्यान से देख समझना। अब सारा खेल होगा यहाँ पे, पहले हम मैग्नेटिक फील्ड निकालेंगे कितनी बनेगी इस रीजन में, ठीक है। ये एंगल 45 डिग्री क्योंकि स्क्वायर है, ये एंगल भी 45 डिग्री। अरे भाई ये एंगल, ये भी एंगल क्या बन गया 45 डिग्री। अब इसकी वजह से जो मैग्नेटिक फील्ड होगी वो किधर होगी, इसकी वजह से इनवर्ड, इसकी वजह से इनवर्ड, इस वायर के वजह से इनवर्ड, इस वाले की वजह से इनवर्ड, यानी चारों की वजह से मैग्नेटिक फील्ड इनवर्ड होगी। लेकिन केवल इस वायर के टुकड़े की वजह से अगर मैं सेंटर पर मैग्नेटिक फील्ड लिखना चाहता हूं तो क्या लिखूंगा, वो लिखूंगा म्यू नोट आई, फॉर्मूला याद करो, mu naught I current, mu naught, mu naught I current कितना है, स्मॉल आई अपॉन फोर पाई, ये जो दूरी है वो एल बाई टू इंटू में एंगल, अरे ये 45 का है, ये भी तो 45 का बनेगा, यानी थीटा वन थीटा टू, यानी साइन 45 प्लस साइन 45। अब ये एक वायर की वजह से आई तो चारों वायर सेम डायरेक्शन में है तो चार से और मल्टीप्लाई कर दो इंटू में फोर, तो ये नेट मैग्नेटिक फील्ड बन गई किस रीजन के अंदर, हमारे पास जो ये नेट मैग्नेटिक फील्ड निकल कर आ रही है ये इस रीजन के अंदर आ रही, वो भी इनवर्ड डायरेक्शन कांस्टेंट है इस रीजन में, वो कितनी आई है, वो ये आई।
अब इसकी वैल्यू निकालूंगा तो फोर से ये फोर कट गया, तो हमारे पास ये आया mu naught I upon sine forty five one by under root two, तो ये आ गया टू रूट टू इंटू में पाई एल बाई टू, ठीक है, एल बाई टू, क्या आ गया ये एल बाई टू। अब ये ऊपर चला जाएगा, ऊपर जाएगा तो ये बन गया mu naught I two root two, या फिर इसको ऐसे काट दो, two root two divided by pi L, divided by pi L. अब ये जो है ये है मैग्नेटिक फील्ड, किस वाले रीजन में, इस छोटे से स्क्वायर के अंदर। अब इसके अंदर फ्लक्स भी होगा, तो फ्लक्स जो होगा इस छोटे वाले रीजन में उसको हम सेकेंडरी कॉइल बोल रहे हैं, तो सेकेंडरी कॉइल के साथ जो फ्लक्स होगा वो कितना होगा भाई बताओ जरा, फ्लक्स कितना होगा, बी इंटू में एरिया। अरे भाई यही तो लिखेंगे B dot D S. Magnetic field हमें पता है वो है mu naught I two root two divided by pi L. Area देखो जरा, मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन क्या है अंदर, और इस स्क्वायर लूप की डायरेक्शन क्या है अंदर, दोनों सेम डायरेक्शन, और इसका एरिया क्या बनेगा एल स्क्वायर, तो एल से मल्टीप्लाई कर दो, यानी इनटू में स्मॉल एल स्क्वायर। ये सेकेंडरी कॉइल के अंदर क्या आया, फ्लक्स आया है, that is the flux in secondary coil. अब हमें पता है जो सेकेंडरी कॉइल में फ्लक्स है वो किसके बराबर है, mutual inductance into current into the primary coil. तो हमें पता है फाई एस किसके बराबर होता है, एम इंटू में I P, और एम आई पी की वैल्यू क्या आई हमारे पास, स्मॉल आई है। ये इक्वेशन सेकंड और ये equation third, compare equation, equation second या फिर equation third, put in equation second, equation third put in equation second. तो हमारे पास आ गया ये M I is equal to mu naught I two root two small L square divided by pi L. I से आई कट गया और यहां से म्यूचुअल इंडक्टेंस की जो वैल्यू आई वो आई two root two mu naught L square divided by pi L. और हमें एम की वैल्यू क्या दे रखी थी, mu naught L square pi L, small N था, यानी इन दोनों को कंपेयर करूंगा तो यहां से हमें एन की वैल्यू क्या मिल गई, टू रूट टू, और टू रूट टू की वैल्यू वन पॉइंट वन फोर के आसपास होती है, वन पॉइंट वन फोर होती है, वन पॉइंट फोर जो भी होती है देख लेना एक बार, अंडर रूट टू की वैल्यू है ना वन पॉइंट वन फोर के आसपास होते हुए, हाँ इसको मल्टीप्लाई कर देना, जो भी वैल्यू आएगी उसको यहाँ पे रख देना दो डेसिमल तक, वो रिजल्ट आ जाएगा, वो क्या आ जाएगा, रिजल्ट आ जाएगा। ये म्यूचुअल इंडक्टेंस था, हमने करंट माना। अब क्वेश्चन ये आता है कि सर आपने जो करंट है वो छोटी कॉइल में क्यों नहीं माना, आपने बड़ी कॉइल में ही करंट क्यों लिया? अरे मेरे भाई, अगर मैं छोटी कॉइल में करंट मानूंगा तो क्या मैं इस रीजन में मैग्नेटिक फील्ड कांस्टेंट बना सकता हूं क्या?
लेकिन बड़ी वाली कोयल में अगर करंट मान लूं तो उसकी वजह से छोटी कोयल के अंदर जो मैग्नेटिक फील्ड मिलेगी वो कांस्टेंट मिलेगी, क्योंकि मैंने पहले ही बोला कि जो लेंथ है वो बहुत बड़ी है छोटी के कंपेयर में, यानी बड़ा वाला जो स्क्वायर है उसकी जो साइड है छोटी वाली के कंपेयर में बहुत बड़ी है, इसलिए हमने करंट किस में माना, बड़ी वाली में माना, ताकि ये जो मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस करेगा सेंटर पर वो हम कांस्टेंट ले सके, क्योंकि ये जो रीजन है स्मॉल एल का ये बहुत छोटा है, इससे भी छोटा जो दिखाई दे रहा है ये बहुत छोटा है, ताकि हम कांस्टेंट मैग्नेटिक फील्ड ले सके, इस वजह। ठीक है, ऐसे क्वेश्चन को ऐसे ही किया जाता है, आगे भी ऐसे क्वेश्चन आ रखे वो भी मैं ऐसे ही करूंगा, देख लेना। चलो भाई नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा, ये 2020 में पूछा गया है, ठीक है। ये क्या पूछ रहा है, कह रहा है a thin conducting square loop of side L is place. A thin conducting square loop, square loop है भाई, ये अच्छी बात है। कैसी है, स्क्वायर लूप है जिसकी साइड एल है, place in the first quadrant of X Y plane with one of the vertices at the origin. ठीक है भाई, पहले क्वाड्रेंट में उसको रख दिया गया, ठीक है, एक उसका जो वर्टिसेस है वो ओरिजिन पर है, ठीक है। If a changing magnetic field B this is applied where B naught is a constant, beta naught is a constant, then the magnitude of the induced electromotive force in the loop is. ये कह रहा है कि जो इलेक्ट्रोमोटिव फोर्स प्रोड्यूस होगा उस लूप में वो कितना होगा, यानी ईएमएफ की वैल्यू आपको बतानी है। ये हमारे पास, ये हमारे पास एक्स वाई प्लेन है, इस एक्स वाई प्लेन में पहले क्वाड्रेंट के अंदर हमने क्या रख दी, हमने रख दी स्क्वायर जिसकी साइड क्या है एल, ये भी एल और ये भी एल, ठीक है। और कह रहा है हमें मैग्नेटिक फील्ड दे रखी है, मैग्नेटिक फील्ड किस किस रीजन में है भाई साहब, एक्स में भी है, वाई में भी है और जेड में भी है। एक्स ये मानी, वाई ये मानी, तो जेड की डायरेक्शन क्या होगी, वो होगी आउटवर्ड, जेड की डायरेक्शन क्या होगी, वो होगी आउटवर्ड, ठीक है। अब हमें ये मैग्नेटिक फील्ड है जो टाइम के साथ चेंज कर रही है, है ना, तो हमें फ्लक्स चाहिए इस कोयल में। इस कोयल में फ्लक्स कैसे निकाल सकता हूं मेरे को बताओ। मैंने एक छोटा सा एरिया माना, ये छोटा सा एरिया माना, इस इस छोटे से एरिया को क्या लिख सकता हूं भाई बताओ जरा, डी एक्स डी वाई किस डायरेक्शन में होगा, जेड कैप, छोटा सा एरिया नहीं, किस डायरेक्शन में होगा, जेड कैप। क्यों होगा भाई, ये लूप है, या ये डायरेक्शन होगी या फिर ये होगी, लेकिन मैग्नेटिक फील्ड क्या प्लस जेड की तरफ है, तो हम डायरेक्शन भी यही ले लेंगे, तो हमने डी एस लिख दिया, एरिया पता चल गया। अब हमें फ्लक्स निकालना है ना, फ्लक्स ईएमएफ निकालना है, तो ईएमएफ कैसे निकालते हैं, ईएमएफ का फॉर्मूला है d phi by d t. तो अगर फाई जब तक, यानी इस क्लोज लूप तक जब तक फ्लक्स नहीं मिलेगा बात बनेगी नहीं, और फ्लक्स का फॉर्मूला क्या है, वो है B dot D S, B dot D S. और बी की वैल्यू क्या दे रखी है, जो दे रखी है रख दो भाई। बी की वैल्यू क्या दे रखी है हमें, beta naught, beta naught five Z Y T, x cap plus में beta naught z x t y cap, z x t y cap plus में beta naught three y square three y square t z cap. और ds क्या हो गया, ये हो गया डॉट प्रोडक्ट है भाई, ये हो गया डॉट dx dy और ये z cap. अब डॉट सर्वाइव कौन सा करेगा, z cap to z cap survive करेगा, बाकी क्या बन जाएगा जीरो। तो फाई की वैल्यू हमारे पास आ गई है beta naught, beta naught three y square t d x d y, ठीक है। अब लो भाई दो बार इंटीग्रेशन करना पड़ेगा ना भाई, सरफेस इंटीग्रेशन है तो दो बार करेंगे। तो हमारे पास बीटा नोट बाहर, थ्री बाहर, टी बाहर, अंदर क्या बच गया, अंदर बच गया हमारे पास, अंदर क्या बच गया हमारे पास, ध्यान से देखो जरा, बीटा नोट टी बाहर, बीटा नोट थ्री टी बाहर, यानी एक बचा डी एक्स, एक बचा वाई स्क्वायर डी वाई। अब वाई की वैल्यू कहां से कहां तक, जीरो से एल स्क्वायर है, एक्स की वैल्यू भी जीरो से एल। तो यहां पर हमारे पास क्या आ गई, beta naught three t L, L की पावर थ्री बाई थ्री। तो ये हमारे पास बन गया, तीन से फिर थ्री कट गया, बीटा नोट एल की पावर फोर इंटू में टी। ये क्या आया, फ्लक्स आया। अब ईएमएफ निकालना है तो हम क्या कर देंगे, डिफरेंशिएशन कर देंगे। तो हमारे पास जो ईएमएफ आएगा वो क्या आ जाएगा, d phi by d t, यानी डी बाई डी टी, और फाई की वैल्यू क्या थी, बीटा नोट एल की पावर फोर टी, और ये हमारे पास आ गया बीटा नोट एल की पावर फोर, यानी ईएमएफ इतना है, बीटा नोट एल की पावर फोर, यानी ऑप्शन डी इसका करेक्ट आंसर है। हर साल एक क्वेश्चन पूछ रहा है ये, मान के चलो इंड्यूस्ड ईएमएफ पे एक साल क्वेश्चन पूछ रहा है, ठीक है। चलो ये रहा अगला क्वेश्चन 2018 में पूछा गया है। क्या कह रहा है, a rectangular loop of dimension L and W moves with a constant speed v through a region containing a uniform magnetic field B directed into the paper and extending a distance of 4W. Which of the following figures correctly represent the variation of E with the position X of the front end of the loop? अच्छा जी, हमारे पास एक लूप है, ये रहा लूप, और वो v velocity से जा रहा है, ठीक है, और यहां पर यूनिफॉर्म मैग्नेटिक फील्ड है। यहां पर कैसी है, यूनिफॉर्म मैग्नेटिक फील्ड है, यूनिफॉर्म मैग्नेटिक फील्ड है। अब ये कहता है कि जब ये लूप है, ये बाहर है अभी, तो इसके अंदर कोई भी किसी प्रकार की ईएमएफ इंड्यूस हुई नहीं है, लेकिन जैसे ही ये इसके अंदर एंटर करने लगेगा तो इसमें ईएमएफ इंड्यूस होने लग जाएगी। तो पूछ रहा है कि जो करेक्टली जो ईएमएफ इंड्यूस होगी वो जो फिगर है वो कौन सही रिप्रेजेंट कर रहा है, यानी ये ए ऑप्शन है, बी ऑप्शन है, सी ऑप्शन है या फिर डी ऑप्शन है, ये ये पूछ रहा है।
मेरे को एक बात बताओ जरा मेरे प्यारे बच्चों, मेरे को एक बात बताओ, जब ये इसके अंदर जाएगा, जब ये इसके अंदर जाएगा तो जो ईएमएफ प्रोड्यूस होगा वो क्या होगा बताओ। ईएमएफ, अरे भाई ये मैग्नेटिक फील्ड है ना, ये मैग्नेटिक फील्ड एक तरीके से ये वाली रीजन, अब इसके अंदर एंटर कर गया ये, इतना इतना एंटर कर गया, इसकी लेंथ ये एल है और ये क्या है डब्लू, ये क्या है डब्लू। अब मेरे को एक बात बताओ, हम ऐसा पढ़ चुके हैं, अब धीरे धीरे ये अंदर जा रहा है ना, तो फ्लक्स इसमें क्या कर रहा है, इंक्रीज कर रहा है। और ईएमएफ का फॉर्मूला क्या है, ईएमएफ का फॉर्मूला है V cross B dot L। अब मेरे को एक बात बताओ, V cross B की डायरेक्शन क्या आएगी, क्योंकि ये जा इधर रहा है ना, तो V cross B की भाई इसके चार साइड बनी, चार साइड बनी है, ध्यान से देखना, एक साइड ये बनी, एक साइड ये बनी, एक साइड ये बनी और चौथी ये नीचे की तरफ बनी। अब दूसरी और चौथी साइड में तो ईएमएफ प्रोड्यूस होगा ही नहीं, क्यों नहीं होगा, V cross B की डायरेक्शन क्या बनेगी, V किधर है इधर, B किधर है ऊपर, तो V cross B किधर है ऊपर और L किधर है इधर, तो दोनों में 90 डिग्री बन रहा है, यानी इस साइड में कोई किसी प्रकार का ईएमएफ नहीं मिलेगा, इस वाली में ना इस वाली में, तो ईएमएफ केवल ये साइड अंदर गई ना, इसमें ईएमएफ प्रोड्यूस होगा, वो कितना होगा V cross B, यानी V cross B यानी ऊपर, और L भी ऊपर लेंगे तो ईएमएफ कितना आया VBL, इतना ईएमएफ आ गया, इतना ईएमएफ आ गया VBL। अब ये ईएमएफ जो आया है वो क्या करता है, अपोज करेगा ना भाई, तो पॉजिटिव आएगा नेगेटिव, नेगेटिव आएगा, उल्टी डायरेक्शन में ईएमएफ प्रोड्यूस होगा ना भाई, जो ईएमएफ प्रोड्यूस होगा वो उल्टी डायरेक्शन में होगा ना। अरे भाई ईएमएफ का जो फॉर्मूला था हम सीधा क्या लिखते थे, minus of d phi by d t ये लिखते थे, change in flux with respect to time. अब देखो इसका फ्लक्स भी तो चेंज कर रहा है टाइम के साथ, फ्लक्स इंक्रीज कर रहा है डिक्रीज कर रहा है, ये तो फ्लक्स इंक्रीज कर रहा है ना, इंक्रीज कर रहा है तो साथ में साइन कैसा आया माइनस का, तो ये जो टर्म आएगी वो कैसी आएगी नेगेटिव। देखो ये एक तो डायरेक्ट लिखा है मैंने यहां से, एक इससे भी लिख सकते हो भाई तुम, इससे भी लिख सकते हो तुम, इससे भी क्या कर सकते हो लिख सकते हो। इसका एरिया क्या बनेगा मान लो, अरे भाई एरिया क्या बनेगा इसका, छोटा सा लेंथ अंदर आया तो L into d x, L into d x, और मैग्नेटिक फील्ड कितनी है B। अरे भाई चलो इसको इस फॉर्मूले से करते हैं, तो फ्लक्स का फॉर्मूला क्या है, फ्लक्स का क्या लिखते हैं B dot A।
अब मैग्नेटिक फील्ड तो कितनी है, बी नोट है, मैग्नेटिक फील्ड बी है, एरिया मैग्नेटिक फील्ड भी अंदर और एरिया के डायरेक्शन भी अंदर। एरिया क्या होगा, मान लो ये छोटा सा आया, ये कितनी लेंथ अंदर आ गया, ये एक्स लेंथ अंदर आ गया, तो मैं क्या लिखूंगा बताओ जरा, एक्स लेंथ अंदर आया तो बी इंटू में एक्स इंटू में एल, ये लिखूंगा, ये फाई है। तो ईएमएफ की वैल्यू क्या बनेगी यहां से बताओ, minus of D by D T, ये फाई ऐसे भी कर सकता हूं मैं, दोनों तरीके सिखा रहा हूं मैं आपको, समझो जरा। अब इसकी वैल्यू इसमें रखो जरा, तो माइनस बी एल, ये फिक्स ये फिक्स, एक्स ही तो चेंज कर रहा है टाइम के साथ, तो D x by D T क्या बन गया, वी, तो ये क्या बन गया minus of B L V. देखो वही आया, इससे भी वही वैल्यू आ रही है, इससे भी वही आ रही है, यानी ईएमएफ कितना आएगा, इतना आएगा नेगेटिव। यानी जैसे ही ये एंटर करने लगेगा तो इस सर्किट में ईएमएफ इंड्यूस हो जाएगा, कितना होगा, ये होगा minus of B L V. अब B L V maximum B L V रहेगा भाई, एंटर कर गया ना बी एल वी, फिर उसके बाद ये कंप्लीटली अंदर आ जाएगा तो ईएमएफ अभी भी है, फिर क्या बन जाएगा जीरो, क्योंकि फिर फ्लक्स चेंज नहीं कर रहा। लेकिन जब ये बाहर निकलने लगेगा इस रीजन से, फिर ईएमएफ इसमें क्या करने लगेगा, फ्लक्स इसमें डिक्रीज करने लगेगा ना, फ्लक्स डिक्रीज करने लगेगा तो ईएमएफ फिर से प्रोड्यूस होगा इसमें। तो कौन सा ऑप्शन मैच कर रहा है, देखो मैक्सिमम कितना हो सकता है बीएलवी, बीएलवी कौन कौन से ऑप्शन में दे रखे हैं, एक तो ऑप्शन बी, एक तो ऑप्शन आपको सी में दे रखा है और एक ऑप्शन आपको डी में दे रखा है। अब सी और डी में से कौन सा ऑप्शन करेक्ट होगा भाई, सीधे सी बात है सी ऑप्शन करेक्ट है, क्योंकि नेगेटिव में प्रोड्यूस होगा, अपोज करेगा ना वो। देखो यहां ये जो रीजन है यहां तक जब तक पहुंचा था, जब तक ईएमएफ जीरो, जैसे ही इसमें ये एंटर किया, यानी ये फिगर ऐसे बनी, इसके बाद ये कुछ समय के बाद ऐसे आया, एंटर किया तो ईएमएफ कितना हो गया नेगेटिव। कब तक, जब तक ये कंप्लीटली इसके अंदर नहीं आया। उसके बाद कंप्लीटली आने के बाद तो फ्लक्स क्या है कांस्टेंट रहेगा, तो ईएमएफ जीरो, कोई चेंज, फ्लक्स चेंज नहीं कर रहा तो ईएमएफ कैसा आएगा। फिर उसके बाद जैसे ही बाहर निकलने लगेगा फिर ईएमएफ क्या करने लगा, फ्लक्स क्या करने लगा, डिक्रीज करने लगा, यानी चेंज करने लगा, तो ईएमएफ फिर से उसमें प्रोड्यूस हुआ। तो करेक्ट ऑप्शन क्या है इसका, सी है भाई। ऐसे कर लो, ऐसे कर लो, कैसे भी कर लो। अरे भाई मैंने ये कैसे किया, मैंने मान लिया कि इसके अंदर आई कितनी लेंथ अंदर आया, एक्स लेंथ अंदर आया, तो इसका एरिया क्या बनेगा, मैग्नेटिक फील्ड यूनिफॉर्म है तो बी, एरिया क्या होगा एक्स इंटू एल। ईएमएफ निकालना है तो टाइम के साथ डिफ्रेंशिएट करूंगा, टाइम के साथ डिफ्रेंशिएट करूंगा तो क्या आएगा x d x by d t, velocity तो है क्योंकि एक्स ही तो चेंज कर रहा है और वो क्या है वी, वी वेलोसिटी से आ रहा है। भाई ये ऐसे कर लो ऐसे कर लो, बात एक ही है, बस समझ में आना चाहिए तुमको। नेक्स्ट क्वेश्चन जो ये है, पहले पानी पी लेते हैं, इतना आप ये नेक्स्ट क्वेश्चन करो, म्यूचुअल इंडक्टेंस का क्वेश्चन है, ठीक है। कहता क्या है, consider two single turn coplanar concentric coils of radii R1 and R2 with R1 is greater greater than R2, the mutual inductance between the two coils is proportional to. Mutual inductance का है, पिछला जो क्वेश्चन किया था वैसा ही क्वेश्चन है।
अरे जस्ट पिछले की बात नहीं कर रहा, 2021 में जो आया था वहां पे स्क्वायर लूप ले लिया था, यहां पे इसने क्या ले लिया, रिंग ले लिया। शाबाश, बताओ जरा क्या होगा, बताओ। बताया ही था मैंने, secondary coil M into primary coil, ठीक है। इसको मैंने क्या बोला, ये हमारे पास कौन सी है, ये हमारे पास है प्राइमरी, ये हमारे पास प्राइमरी है और ये हमारे पास कौन सी है, सेकेंडरी, ठीक है। अब मैंने क्या किया, प्राइमरी कोयल में करंट फ्लो कर रहा है कितना, आई, आई करंट फ्लो कर रहा है, आई करंट फ्लो कर रहा है तो क्या है ये हमारे पास, क्या है भाई, ये हमारे पास है क्या, ये क्या है हमारे पास, ये हमारे पास छोटी सी क्या है, रिंग है ना, बड़ी वाली रिंग है जो सर्कुलर आर्क है उसमें करंट आई फ्लो कर रहा है तो मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस करेगा। तो मैग्नेटिक फील्ड कितनी प्रोड्यूस करेगा यानी बताओ जरा, म्यू नॉट करंट कितना है, आई अपॉन रेडियस, अरे किस वाली का रेडियस, बड़ी वाली का रेडियस यानी टू आर वन, ये मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस करेगा। मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस करेगा तो सेकेंडरी सेकेंडरी कॉइल के साथ फ्लक्स भी तो होगा, वो कितना हो, बी इंटू में एरिया, बी इंटू में एरिया, एरिया और मैग्नेटिक फील्ड सेम डायरेक्शन में, मैग्नेटिक फील्ड क्या है, mu naught I upon two R one, area कि, कितना है, पाई are to का स्क्वायर, ये लो एरिया, ठीक है, है ना भाई। और ये क्या है करंट, ये है क्या, ये क्या है करंट इन प्राइमरी कॉइल, ये वैल्यूज रख दो इसमें, ये वैल्यू उठाकर रखूंगा तो मेरे पास क्या बनेगा, ये आ गया mu naught I upon two R one into में पाई are to का स्क्वायर, और फिर m into में I P कितना है, आई, आई से आई कट गया तो m की वैल्यू कितनी आ गई, mu naught pi R two का स्क्वायर टू आर वन। तो म्यूचुअल इंडक्टेंस किसके प्रोपोर्शनल है, आर टू का square by R one, R two का square by R one, option C इसका करेक्ट आंसर है, ठीक है। 2017 में पूछा गया था। एक और क्वेश्चन है 2017 में, एक क्वेश्चन करवा भी चुका हूँ, वैसा ही क्वेश्चन है, दिखाऊंगा, देखो करवाया था ऐसा क्वेश्चन। कहता क्या है, a rectangular loop of dimension L, rectangular loop है, डायमेंशन क्या है एल, विड्थ डब्ल्यू, विड्थ कितनी है W, moves with a constant velocity v away from an initial long straight wire carrying a current I infinitely, away from an infinitely long straight wire carrying a current I in the plane of the loop as shown in the figure below. Let R be the resistance of the loop. What is the current in the loop at the instant the near side is at a distance small r from the wire?
इस लोकेशन पर जब ये पहुंचा तो ये पूछ रहा है इसके अंदर जो ईएमएफ प्रोड्यूस होगा वो कितना होगा, सॉरी करंट जो प्रोड्यूस होगा इस लूप के अंदर वो कितना होगा जब ये इनफाइनाइट वायर के पास आता है, इनफाइनाइट वायर के पास आता है। यानी ये देखो जरा, हमने एक क्वेश्चन कराया था, ध्यान से देखिएगा, ये देखो कंपेयर करेंगे हम दोनों को, कहाँ चले गए हम, आजा यार, ये रहा, ये रहा, इसी क्वेश्चन को बनाते हैं, इसी क्वेश्चन को हम बनाते हैं। चलो इसको सोल्व ही कर लेते हैं ना, क्या करवा चुका वैसे तो मैं, ठीक है। ये क्या है, इनफाइनाइट वायर, ये क्या है, इनफाइनाइट वायर, और ये हमारे पास है लूप, लेंथ एल, ये लेंथ एल और ये इसकी विड्थ डब्ल्यू और ये आर पोजीशन, ठीक है भाई। अब ये कह क्या रहा है, इस वाली में जो करंट है वो कितना है, करंट है आई, करंट कितना है, करंट कितना है, करंट है आई, वेलोसिटी कितनी है वी, और वी वेलोसिटी से ये मूव कर रहा है, वी वेलोसिटी से। तो कह रहा है कि जब ये इस पोजीशन पर, पर पहुंचा उस वक्त इसमें ईएमएफ बताओ। अब मेरे को एक बात बताओ, सबसे पहली बात ईएमएफ कौन कौन सी वायर में प्रोड्यूस होगा? ईएमएफ जो है वो इस वायर, यानी वायर का नाम दे देता हूं, ये वायर फर्स्ट, ये सेकंड, ये थर्ड और ये फोर्थ। और ईएमएफ निकालने का फॉर्मूला क्या है? ईएमएफ निकालने का फॉर्मूला है V cross B dot L, dot L. सबसे पहले हम फोर्थ और सेकंड वायर को देखेंगे, फोर्थ और सेकंड, वी क्रॉस बी की डायरेक्शन क्या होगी? मैग्नेटिक फील्ड मेरे को बताओ, मैग्नेटिक फील्ड जो होगा इसकी वजह से किधर होगा? वो अंदर होगा, इनवर्ड डायरेक्शन में होगा। मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन जो होगी वो इस पूरे रीजन में कैसे होगी? इनवर्ड होगी। देखो अलग अलग वैल्यू होगी, उसकी मैं मना नहीं कर रहा, लेकिन इनवर्ड होगी, डायरेक्शन तो इनवर्ड होगी, वैल्यूज अलग अलग पॉइंट पर अलग अलग देखने को मिलेगी, कांस्टेंट नहीं है भाई, पहले बता रहा हूं कांस्टेंट नहीं है, अलग अलग पॉइंट पर अलग अलग वैल्यूज देखने को मिलेगी, मिलेंगी ना, बिल्कुल मिलेंगी। अब मेरे को बताओ वी क्रॉस बी, वी इधर बी अंदर, तो वी क्रॉस बी की डायरेक्शन क्या है? ऊपर, और एल की डायरेक्शन क्या है? इधर। अरे भाई यहां हमारे पास ये डायरेक्शन किसकी आई है? वी क्रॉस बी की, और ये डायरेक्शन किसकी है? एल की, और इन दोनों के बीच में क्या है? डॉट प्रोडक्ट, और एंगल कितना बन गया ये 90 का। तो ये भाई साहब फोर्थ और सेकंड के लिए देखो, फिर से इसके लिए भी देखेंगे तो ये क्या आया? वी क्रॉस बी, और ये डायरेक्शन किसकी है? ये डायरेक्शन है एल की, एंगल क्या है यहां पर 90, यानी सेकंड, यानी ईएमएफ सेकंड वायर में जीरो और ईएमएफ जो फोर्थ वायर है उसमें भी जीरो आएगा। तो सरवाइव कौन से में करेगा? पहले और तीसरे में, डायरेक्ट देख के पता चल रहा है, पहले और तीसरे में वो सरवाइव करेगा। अब इस पहली वायर की बात करें तो पहली वायर में क्या होगा भाई साहब? वी क्रॉस बी, वी इधर बी नीचे ऊपर, यानी ये डायरेक्शन, L की डायरेक्शन भी ये, जिधर वी क्रॉस बी आएगा उधर कैसा आएगा, पॉजिटिव चार्ज, इधर कैसा आएगा, नेगेटिव चार्ज। यानी जो बैटरी इंड्यूस होगी वो कैसी होगी, यहां पर, यहां पर जो बैटरी होगी वो कैसी होगी, कौन सा कलर यूज करें, सारे तो हमने कर लिए, येलो नहीं करा है, येलो है, ऐसी बैटरी बनेगी, ठीक है। तो हम ईएमएफ निकाल रहे हैं, ईएमएफ सेकंड वाली, सॉरी फर्स्ट वाली वायर के अंदर, फर्स्ट वाली वायर के अंदर वी क्रॉस बी। अब इस वाले रीजन में जो मैग्नेटिक फील्ड होगी वो क्या होगी, अब यही तो कमाल की बात है, यही तो कमाल की बात है। जो मैग्नेटिक फील्ड की बात कर रहे हैं हम इस वाले रीजन में, इस वाले रीजन में यहां पर मैग्नेटिक फील्ड अलग है, यहां पर अलग है, क्योंकि इनफाइनाइट वायर है। यहां पर मैग्नेटिक फील्ड कितनी है, वो है mu naught I upon two pi R, और यहां पर जो मैग्नेटिक फील्ड है वो कितनी है, mu naught I upon two pi R plus W. बस फॉर्मूला लगा दो, आ जाएगी। तो यहां पर जो ये ईएमएफ आया वो कितना आया, वो आया है वीबीएल, यानी mu naught I upon two pi R plus omega, ठीक है, वी एल, एल लेंथ, ये जो लेंथ दे रखी है वो स्मॉल दे रखी है, कैपिटल, कैपिटल आएगा ये, लेंथ क्या दे रखी है, कैपिटल एल। इसी प्रकार इसके अंदर भी आएगा, और यहां पर जो ईएमएफ आ जाएगा वो कितना आ जाएगा, थर्ड वाली वायर में वो कितना आएगा, वही mu naught I upon four pi R और ये वी एल। ये ईएमएफ ज्यादा है, ये कम है, तो नेट ईएमएफ क्या होगा, इन दोनों का सब्ट्रैक्ट, तो नेट ईएमएफ, तो नेट ईएमएफ बनेगा, वो बनेगा mu naught I upon four pi R V L minus में mu naught I upon two pi, अरे टू आएगा ये, टू कर लेना, इनफाइनाइट वायर है भाई टू, देखो टू है ना, गलती से लिख दिया था, तो ये आएगा हाँ टू, तो ये आया two pi R plus W V L, common जो जाएगा कॉमन निकाल दो, जब हम कॉमन निकालेंगे तो वी एफ कॉमन कितना आ गया, ये आ गया mu naught I upon two pi, ठीक है, वी एल, और ये one by R minus one by R plus W, ये आ गया। एलसीएम ले लो तो mu naught I V L upon two pi, LCM लेंगे तो ऊपर आर और नीचे, सॉरी ऊपर क्या आ जाएगा डब्लू, ठीक है, टू पाई एलसीएम लो, एलसीएम लेंगे तो क्या आएगा आर, आर प्लस डब्लू, और यहाँ पर हम क्या कर देंगे R plus W minus R, और ये आ गया mu naught I V W L divided by two pi small R, two pi टू पाई स्मॉल are और ये आर प्लस डब्ल्यू। और हमें क्या चाहिए, इंड्यूस करंट। तो इंड्यूस करंट कैसे बनेगा, E M F by resistance. Resistance कितना है सर्किट का, कैपिटल आर, कैपिटल आर दे रखा है ये रहा, ठीक है। तो हमारे पास बन गया ये mu naught I V W L upon two pi capital R small R R plus W. Option mu naught I L W V two pi R two pi R, यानी ऑप्शन सी देखो, म्यू नोट आई, देखो mu naught I two pi capital R नीचे small R R plus W, mu naught I two pi capital R small R R plus W, यहाँ पर एल डब्ल्यू वी, ऊपर एल डब्ल्यू वी और बच गया था एल डब्ल्यू वी, यानी ये मैच कर गया। कौन से ऑप्शन के साथ मैच कर गया, सी ऑप्शन के साथ। तो इसका करेक्ट आंसर क्या है, सी है। ये म्यूचुअल इंडक्टेंस के कुछ क्वेश्चन हो गए हमारे पास, इंड्यूस ईएमएफ के कुछ क्वेश्चन थे वो हमने सोल्व कर लिए, प्रीवियस ईयर प्रॉब्लम थी वो हमने देख ली है। तो आज के आज के लिए मेरे प्यारे बच्चों ये सेशन यहीं तक था। इंड्यूस ईएमएफ पर एक क्वेश्चन हर साल पूछ रहा है, या तो म्यूचुअल इंडक्टेंस पे क्वेश्चन आ रहा है या फिर वो ईएमएफ निकालना पूछ रहा है। और ईएमएफ निकालना मैंने आपको सिखा दिया है, म्यूचुअल इंडक्टेंस पे क्वेश्चन है वो भी मैंने आपको बता दिया, सेल्फ इंडक्टेंस पे मैंने आपको पढ़ा दिया है, ठीक है। तो जहां जहां से जिस प्रकार के क्वेश्चन पूछे गए तो उस पर भी हमने कुछ प्रैक्टिस भी कर ली है, ठीक है। तो ये जो सेशन था मेरे प्यारे बच्चों आज का यहीं तक था। नेक्स्ट सेशन में इससे आगे बढ़ेंगे और चीजों को जानने की कोशिश करेंगे, कुछ नए कॉन्सेप्ट के साथ, कुछ नई चीजों के साथ नेक्स्ट सेशन में आपके सामने उपस्थित रहूंगा। आज के लिए मेरे प्यारे बच्चों यहीं तक था। Thank you.